नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PARIKSHA PLUS में। मैं हूं आलोक शुक्ला और आपके लिए लेके आया हूं KHAND SHIKSHA ADHIKARI के लिए 25 दिनों का REVISION COURSE, जिसमें आपको TARGET 90 का प्रोग्राम कराया जा रहा है। TARGET 90 मतलब ये कि आपके 120 प्रश्नों में से टीम की पूरी कोशिश रहेगी कि आपके 90 प्रश्न सही हों, सही करके आएँ। जो भी बच्चे हमसे जुड़े हैं उनको पूरा फ़ायदा हो। शुरू से हमने आपको पूरा प्रोग्राम दिया है, टेस्ट सीरीज़ का प्रोग्राम है, सारा कंटेंट, स्टडी मटेरियल सब कुछ दिए। अब आपके अंतिम 20 से 25 दिनों की रणनीति एकदम अलग होनी चाहिए। ये समय ऐसा आ गया है कि अभी आपको सब कुछ छोड़ के PREVIOUS YEAR QUESTION सबसे ज़्यादा करना चाहिए, क्या एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है उसे आपको करना चाहिए। साथ ही साथ आपके जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हो, जहां से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बन रहे हों, उन पे सबसे ज़्यादा वर्क करना है और उसे बार-बार रिवाइज करना है कि जो आसान टॉपिक है, जो इजी क्वेश्चन है, उसे नहीं छोड़ना है। मैं छोटा सा मॉड्यूल आपको यहाँ बताता हूँ। पेपर कोई भी हो, किसी भी आयोग का पेपर हो, जैसे ये उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग करा रहा है, ठीक ऐसे ही कोई भी आयोग, किसी भी आयोग का पेपर हो तो एक मॉड्यूल होता है पेपर में कि 30 से 40% जो क्वेश्चन होते हैं वो इजी होते हैं। ठीक ऐसे 30 से 40% क्वेश्चन जो होते हैं वो आपके मॉडरेट लेवल के होते हैं, थोड़ा मध्यम लेवल के होते हैं, और 20% जो क्वेश्चन होते हैं वो टफ होते हैं। ये परीक्षा आपकी ऐसी है जिसमें आपका रणनीति बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे आपको 120 प्रश्नों में 120 करके आना है, नहीं। अगर आपका 120 में 80 प्लस भी करके आते हो तो आपके सिलेक्शन का चांस बहुत ज़्यादा है। ये आपका प्रारंभिक परीक्षा है, मेंस के लिए आपके लिए 6 महीने का समय है। तो ये सारी बातें हमें इस 25 दिनों में, 24-25 दिन जो भी हमारे पास बच रहे हैं, इन 24-25 दिनों में ये बार-बार हमें अपने दिमाग में डालना है कि मेंस के लिए 6 महीना है, अभी हमें केवल प्री फोकस होना है, प्री क्वालिफाइंग है, क्वालिफाई केवल करना है। और इसके लिए अगर 120 में से 80 क्वेश्चन भी आप सही करके आते हो कट पिट के, तो आप पक्का पक्का प्री क्वालिफाई होगे। तो हमारा टारगेट जो है 80 तो है, लेकिन हम इसे फिर भी 90 कर रहे हैं, क्योंकि जब आप 90 प्लस जाओगे, जितना ऊंचा लक्ष्य रखोगे उतनी ऊंची ही तीर जाती है, ये आप सभी को मालूम है। तो यहाँ पे हमारा जो स्ट्रेटजी होना चाहिए वो 30 से 40% इजी वाले और 30 से 40% मॉडरेट वाले, इन दो टॉपिक के क्वेश्चन को हमें नहीं छोड़ना है किसी भी कीमत पे। अगर हमें सिलेक्शन लेना है तो हमें टफ वाले पे ध्यान ना दे के हमें आसान और मॉडरेट वाले टॉपिक पे बार-बार ध्यान है। खासकर अंतिम 25 दिनों में, 24-25 दिनों में हमें इसी टॉपिक पे बार-बार ध्यान देना है। हम टफ वाले क्वेश्चन को एकदम नहीं छुएंगे। और यहाँ पे हमारी तैयारी कुछ ऐसी होनी चाहिए कि एक टॉपिक को कम से कम 2 से 3 बार आप पढ़ के जाएँ। तो ये सारी बातें मैं स्ट्रेटजी की वीडियो लेके आऊँगा, आपको शाम तक या कल सुबह तक आपको मिल जाएगी।
लेकिन उससे पहले हम आपके लिए कुछ REVISION COURSE के बारे में और डिटेल में बता दें। ये रिवीजन जो कोर्स है इसमें आपके सारे PREVIOUS YEAR PAPER तो कराए ही जाएंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन तो कराए ही जाएंगे, साथ ही साथ आपके वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक कराए जाएंगे टीम की फैकल्टी के द्वारा, जिसमें आपके रमन सर जीएस के लेके आएंगे, आशीष सर आपके लेके आएंगे रीजनिंग का पोर्शन, मैं आपको मैथ्स और साइंस का पोर्शन कवर करवाऊंगा। ऐसे ही डिफरेंट डिफरेंट टीचर आपके डिफरेंट डिफरेंट पोर्शन कवर करवाएंगे, वो वो पोर्शन ही कवर करवाएंगे जहां से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बन रहे हैं। मान के चलिए ये पूरा जो REVISION COURSE है वो आपको 8 से 10 घंटे की पूरी वीडियो का सब मिला लेंगे तो 8 से 10 घंटों की वीडियो होगी। लेकिन अगर ये 8 से 10 घंटे की वीडियो आप कवर कर ले गए, मान के चलिए 20 घंटा भी हो सकता है, लेकिन अगर ये 20 घंटा भी आप इन 24 घंटों में दे लिए, 24 दिनों में दे लिए, तो आपका 90 क्वेश्चन कहीं नहीं जाना है। तो इसी स्ट्रेटजी के साथ हम आगे बढ़ते हैं, देर नहीं करते हैं। हम आपके लिए सबसे पहले मैथ का जो पोर्शन है वो मैं लेके आया हूँ। मैथ ये किस पेपर का है मैं आपको बता दूं, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित प्रति उप विद्यालय निरीक्षक परीक्षा 2006, आपका एसडीआई की जो परीक्षा हुई थी 2006 में, ये फॉर्म निकला था 2006 में, इसकी परीक्षा हुई थी आपकी 25 मई 2008 में। इसका ये पार्ट 2 है। पार्ट 1 को हमने टेस्ट सीरीज़ के माध्यम से ही आपको करवा दिए हैं। जो आपका आ, ये BEO वाला टेस्ट चल रहा है, इसमें जो अभी कल वाला जो टेस्ट था उसमें आपका इसका पार्ट 1 का पेपर दे दिया गया है। जीएस का पहले 150 होता था, उसे 120 में कन्वर्ट किया गया है। पार्ट 2 का जिसमें केवल हिंदी और मैथ आती थी, इसमें भी 150 क्वेश्चन होते थे, जिसमें 50 क्वेश्चन मैथ होते थे केवल और 100 क्वेश्चन हिंदी होता था। इसका मैथ का 50 का पोर्शन मैं आपके सामने लेके आया हूं और ये देखेंगे इससे कि कित कैसा क्वेश्चन उसने आयोग ने पूछा है, खासकर KHAND SHIKSHA ADHIKARI के पेपर में या एसडीआई बोले पहले जिस नाम से बोलते थे उस पेपर में कैसा पूछा है, कैसा प्रश्न वो इस बार के पेपर में रख सकता है। पिछली बार अगर वेटेज 33% था तो इस बार वेटेज कितना रहेगा, इन सारी बातों को हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले हम सबसे पहले क्वेश्चन देखना शुरू करते हैं। तो मैथ का पोर्शन मैं आपके लिए लेके आया हूँ। एक एक क्वेश्चन हम देखेंगे, क्या क्वेश्चन था, उसे कैसे करेंगे, शॉर्ट ट्रिक क्या होगा, कौन से आसान तरीके से हम कहाँ से समय बचा सकते हैं, क्योंकि ये बात किसी से नहीं छुपी है कि मैथ जो है आपके इस पेपर में मैथ और रीजनिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता है। अगर मिनिमम 20 क्वेश्चन तो आपके 120 में से आएंगे ही और मैक्सिमम 40 भी हो सकता है। तो 20 और 40 के बीच में ही आपके मैथ्स और रीजनिंग के पोर्शन होंगे। 40 तो नहीं होगा, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, लेकिन फिर भी हम एवरेज निकालें तो 25 से 30 क्वेश्चन तो एक्सपेक्टेड है कि आपका मैथ्स और रीजनिंग का होगा। तो ऐसे में ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रख जाता है कि आपकी एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, आपका टॉपिक क्लियर होना चाहिए। जो हमारे करीबन 200 प्लस बच्चे टेस्ट सीरीज में जुड़े हुए हैं, उन्होंने लगातार डिमांड किया है कि सर मैथ्स और रीजनिंग का कुछ करवा दीजिए, तो उन्हीं के लिए और भी रिवीजन है। साथ में जो भी बाहर के भी बच्चे हैं सभी को, जो भी बच्चे हमसे जुड़ते हैं, टीम का पूरा ध्येय है कि आप इस एग्जाम में सफलता अर्जित करें। तो आते हैं पहले क्वेश्चन पे। ये क्वेश्चन नंबर 101 था पेपर का, पेपर नंबर 2 था, 2008 को परीक्षा हुई थी 25 मई।
क्वेश्चन कह रहा है कि संख्या सात रूट पाँच, संख्या सात रूट पाँच, संख्या सात बटे रूट पाँच, संख्या रूट दो प्लस इक्कीस और पाई माइनस दो हैं। ये संख्याओं का अगर ऑप्शन देखें तो पूछ रहा है ये अपरिमेय है कि परिमेय है कि ऋणात्मक है कि उपर्युक्त में से कोई नहीं। ये चार आपकी संख्याएं दी हुई हैं, चार संख्याओं के नेचर के बारे में पूछ रहा है कि ये परिमेय है कि अपरिमेय है या ऋणात्मक मतलब निगेटिव है। तो सारी संख्याएं तो पॉजिटिव दिख रहा है तो ऋणात्मक तो कोई मतलब नहीं बनता है। अपरिमेय परिमेय में देखते हैं, इससे पहले हम एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट देखते हैं। देखिए जो पढ़ाने का मॉड्यूल होगा, रिविजन का मॉड्यूल होगा, आपको मैं क्वेश्चन कराऊंगा और उस क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट हो सकते हैं या जहां से भी प्रश्न बन सकते हैं, मैं थोड़ा एक्स्ट्रा समय लेके आपको सब कुछ एक एक बात क्लियर कराता जाऊंगा। तो सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं रैशनल नंबर या परिमेय संख्या क्या होती है। रैशनल नंबर इसे हिंदी में परिमेय संख्या बोलते हैं और अपरिमेय संख्या यानी कि इरेशनल नंबर बोलते हैं। तो देखिए आपने बेसिक से डेफिनेशन भी पढ़ी होगी कि कोई भी संख्या अगर p बाई क्यू के फॉर्म में लिखी जाती है तो वो रैशनल नंबर होगा, और अगर वो p बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिखी जा सकती है तो वो इरेशनल नंबर होगा, जहां पे q not is equal to zero होता है। रैशनल नंबर में संख्या p बाई क्यू के फॉर्म में होती है, q not is equal to zero होता है। q not is equal to zero मतलब जो आपका डिनोमिनेटर है, हर है, वो आपका शून्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि किसी भी नंबर बटे अगर जीरो कर देंगे तो ये आपका नॉट डिफाइंड या इन्फिनिटी पे अप्रोच कर जाएगा। तो ये कंडीशन नहीं होनी चाहिए, इसलिए बोलता है q not is equal to zero. परिमेय संख्या होती है। अब परिमेय संख्या होती क्या कौन सी है? अब देखिए रूट टू हुआ, रूट थ्री हुआ, रूट फाइव हुआ, रूट सेवन हुआ, ये सारी संख्याएं क्या होती हैं? इरेशनल नंबर होती हैं, अपरिमेय। कोई भी ऐसी संख्या जो रूट में होती है और या ये जो होता है ये प्राइम नंबर होना चाहिए, जैसे root two, root three, root five, root seven, ये सब प्राइम नंबर होना चाहिए। जैसे अभी मैं रूट फोर बोलूँ तो ये ऐसा नहीं है कि किसी भी नंबर पर रूट लग जाए तो वो अपरिमेय संख्या हो जाएगी। रूट फोर को अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो दो आएगा और दो को दो बटे एक के फॉर्म में लिख सकते हैं, मतलब कि पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख सकते हैं, जहाँ पे q not is equal to zero है, तो ये क्या हो जाएगा, रैशनल हो जाएगा। इसलिए ध्यान रहे कि जो यहाँ पे अंदर वैल्यू है ये क्या होना चाहिए, इरेशनल वैल्यू होनी चाहिए, सॉरी प्राइम नंबर होना चाहिए, अभाज्य संख्या होना चाहिए। तो ऐसे सारे जो आप इसे मैथ्स में हिंदी में करणी भी बोलते हो, घातांक और करणी के चैप्टर में करणी की बात कर रहे हैं, सर्ड्स की बात कर रहे हैं, ऐसे सारे करणी जिसमें ये प्राइम नंबर हो वो क्या कहलाएगा, अपरिमेय संख्या कहलाएगा। साथ ही कुछ और नंबर होते हैं, ई होते हैं, पाई होते हैं, ई फॉर एक्सपोनेंशियल की वैल्यू जो होती है 2.14 समथिंग करके होती है, पाई की वैल्यू होती है 3.14517, ये करके करती चली जाती है। ये सारे क्या होते हैं, इरेशनल नंबर होते हैं। अच्छा, बच्चा बच्चे कुछ कंफ्यूज होते हैं पाई के बारे में। पाई का मान जो होता है वो बाईस बटे सात होता है। अभी मैं बोलूँ कि पाई आपका परिमेय संख्या है कि अपरिमेय संख्या है, तो आप बोलोगे, मैं तो बोल रहा हूँ कि पाई अपरिमेय है, लेकिन फिर आप देखोगे बाईस बटे सात, तो बाईस बटे सात आपका क्या लगेगा, परिमेय संख्या लगेगा, रैशनल लगेगा। क्यों? क्योंकि भाई ये पी बाई क्यू के फॉर्म में है, पी बाई क्यू के फॉर्म में है, जहाँ पे q not is equal to zero है, तो परिमेय संख्या तो आप इसे बोलोगे, लेकिन नहीं, आपको ध्यान देना चाहिए कि जो पाई है उसका एग्जैक्ट मान बाईस बटे सात नहीं होता है, ये माना हुआ मान होता है। हम अपने सुविधा अनुसार इसे बोल देते हैं 3.14 या बाईस बटे सात, ये दोनों वैल्यू क्या हैं, ये हम खुद की सुविधा के लिए माने हैं, जबकि पाई का मान 3.14517 ऐसे बढ़ते चले जाते हैं और बढ़ते चले जाते हैं। यही कारण होता है कि ये क्या होता है, अपरिमेय संख्या होता है। एक अपरिमेय संख्या की डेफिनेशन आप और देख लीजिए यहीं पे, क्योंकि कई बार होता है जनरल से क्वेश्चन बना देते हैं, थियरी बेस्ड क्वेश्चन बना देते हैं। तो सारी अपरिमेय संख्याएं, सारे इरेशनल नंबर क्या होते हैं, non terminating, not recurring, non recurring, non terminating. ये क्या नॉन रिकरिंग नॉन टर्मिनेटिंग क्या है, इसका मैं मतलब समझाता हूँ। जैसे आप समझिए 2.25, इस संख्या को ध्यान दें तो यहाँ पे डेसिमल के बाद 25 के बाद आगे जाके रुक गया है, और अगर रुक गया है तो इसका मतलब कहेंगे कि टर्मिनेट कर गया है। अभी आप देखिए 2.5 ये भी क्या है, टर्मिनेट कर गया है, रुक गया है। लेकिन अभी मैं संख्या बोलूँ 1.333333 ऐसे बढ़ता चला जाए तो देखिए ये रिपीट हो रहा है क्या? एक बार देखिए ये रुक रहा है क्या? रुक तो नहीं रहा है, क्योंकि ये तीन तीन बढ़ता चला जा रहा है। जैसे अगर इस ये एक बटे तीन की वैल्यू जो होती है one point three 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 three, sorry one point three की जो वैल्यू होती है zero point three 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 होती रहती है, ठीक है। तो अगर हम इसे देखें तो 0.3333 ये रुकेगा नहीं कभी भी, जब भी आप डिवाइड करेंगे बढ़ता चला जाएगा। और अगर संख्या बढ़ती चली जा रही है और दूसरी बात रिपीट नहीं हो रही, यहाँ पे देखिए तीन बार बार रिपीट कर रहा है, है ना। लेकिन कोई ऐसी संख्या मिल जाए जैसे 0.34769543278, ये ना तो रुक रही है और ना ही कोई आपका एक डेफिनेट पैटर्न मिल रहा है, रिपीट नहीं हो रही है। तो ऐसी संख्याएं क्या होंगी, अपरिमेय संख्याएं होंगी, इरेशनल नंबर होंगे। ऐसी सारी संख्याएं जो ना तो रुकें और ना ही रिपीटिशन हो, बार बार रिकर ना करें, बार बार उनका कोई पैटर्न ना बने, वो सारी संख्याएं अपरिमेय संख्याएं होती हैं। एक कुछ और पॉइंट देख लेते हैं जो आपका क्वेश्चन पूछा है वहाँ पे। कोई भी इरेशनल नंबर होगा, कोई भी इरेशनल नंबर, कोई भी अपरिमेय संख्या होगी, अगर उसमें इरेशनल नंबर में हम कोई भी संख्या जोड़ें, वो चाहे रेशनल हो चाहे इरेशनल हो, तो वो क्या हो जाएगा, जो हमें मिलेगा रिजल्ट वो हमेशा इरेशनल ही रहेगा, चाहे जोड़े चाहे माइनस करें। किसी भी अपरिमेय संख्या में कुछ जोड़ते हैं या माइनस करते हैं तो जो रिजल्ट मिलता है वो हमें अपरिमेय संख्या ही मिलती है। तो इसी पे बेस्ड क्वेश्चन है ये रूट। अच्छा एक चीज़ और देख ले, पहला पॉइंट ये, दूसरा ये कि किसी भी इरेशनल नंबर, किसी भी अपरिमेय संख्या में अगर हम किसी रेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, रेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट हमें इरेशनल नंबर ही मिलेगा किसी भी अपरिमेय संख्या में। लेकिन अगर इरेशनल नंबर से ही मल्टीप्लाई करते हैं, किसी भी इरेशनल नंबर से मल्टीप्लाई करते हैं, किसी अपरिमेय संख्या में फिर से अपरिमेय संख्या से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो यहाँ पे कंडीशन बनती है, ये परिमेय भी बन सकता है नहीं भी बन सकता है। जैसे रूट टू एक आपका अपरिमेय संख्या है और दूसरा भी रूट टू अपरिमेय संख्या है, अगर इन दोनों का गुणा किया जाए आपस में तो बन जाएगा रूट फोर और वैल्यू हो जाएगी दो, यानी कि ये दो बटे एक लिखा है तो ये परिमेय हो जाएगी। तो जब इरेशनल का इरेशनल में मल्टीप्लाई हो तब आप देख लो प्रोडक्ट क्या बन रहा है, उसके हिसाब से करो। बाकी आप अगर इरेशनल में कुछ रेशनल जोड़ रहे हो या माइनस कर रहे हो या इरेशनल जोड़ रहे हो माइनस कर रहे हो तो आपका जो रिजल्ट आएगा वो अपरिमेय ही आएगा। तो हम क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ पे यहाँ पे था सेवन रूट फाइव है ना, सात आगे रूट पाँच, ये क्या है, अपरिमेय की परिमेय। मैंने बोला कि किसी भी इरेशनल नंबर में किसी रेशनल नंबर से मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या रह जाएगा, अपरिमेय रह जाएगा। तो ये तो अपरिमेय संख्या है भाई। दूसरा देख लेते हैं, seven upon root five, seven upon root five क्या है, सेवन अपॉन रूट फाइव को ध्यान से देखें तो फिर से सात ऊपर अपरिमेय है और रूट पाँच नीचे अपरिमेय है, तो फिर से अगर किसी संख्या में अपरिमेय से भाग दे देंगे तो क्या बनेगा, इरेशनल नंबर ही बनेगा, तो ये भी अपरिमेय संख्या हो जाएगी। रूट दो प्लस इक्कीस, रूट दो प्लस इक्कीस, किसी भी अपरिमेय संख्या में परिमेय जोड़ो या अपरिमेय जोड़ो, रेशनल जोड़ो या रेशनल जोड़ो, वो क्या बनाएगा, इरेशनल नंबर ही बनाएगा, तो ये भी क्या हो जाएगा आपका अपरिमेय हो जाएगा। और पाई माइनस टू, क्योंकि पाई अपरिमेय है, उसमें कोई भी जोड़ोगे घटाओगे तो क्या बनेगा, अपरिमेय, तो ये सारी संख्याएं क्या हो जाएंगी, अपरिमेय हो जाएंगी। इसलिए आपका पहला जो आंसर है ऑप्शन ए है, यही आपका सही उत्तर होगा। चलिए हम देरी ना करते हुए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं। देखिए एक एक क्वेश्चन को हम बहुत अच्छे से करते जाएंगे और उसके बीच के पीछे की थियरी भी देखते जाएंगे ताकि आपको कहीं भी कोई दिक्कत ना आए। अगर एग्जाम में इस पे बेस्ड क्वेश्चन बन जाए तो आपका ये ढाई नंबर तो पक्का हो जाए। और एक बात मैं कंफर्म बोल रहा हूँ कि परिमेय अपरिमेय संख्या से क्वेश्चन बनने का चांस हमेशा ही ज़्यादा होता है, कोई भी पेपर हो, और ख़ासकर जब आप टीचिंग लाइन में हो, टीचिंग लाइन की परीक्षा दे रहे हो, आप टेट वगैरह के पेपर देखे होंगे, सी टेट का हो वो, चाहे यूपी टेट का हो वो, चाहे सुपर टेट का पेपर हो, सभी में रेशनल इरेशनल नंबर उनकी फेवरेट टॉपिक रहती है। हालांकि यहाँ पे आयोग अलग है, लेकिन फिर भी हम इसे अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसलिए मैंने आपको फिर से, जिन्हें कॉन्सेप्ट नहीं समझ में आया है, पिछले एक मिनट के वीडियो में पीछे जाएँ और उसे फिर से रिवाइज कर लें। मैंने जितना भी मेन कॉन्सेप्ट हो सकता है सब बता दिया हूँ आपका रेशनल और इरेशनल का। चलिए क्वेश्चन नंबर दो पे आते हैं। कह रहा है एक सौ दो जो क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है एक से चौवालीस तक की विषम संख्याओं का योग है। कहना चाह रहा है कि एक से चौवालीस के बीच में जितने भी विषम संख्याएं होंगी, विषम संख्याएं क्या होती हैं, वो संख्याएं जो दो से विभाजित ना हो, वो सारी संख्याएं विषम संख्याएं होती हैं। सबसे छोटी विषम संख्या क्या होगी, एक होगी। स्मॉलेस्ट ऑड नंबर हमेशा क्या होता है, एक होता है।
और अगर कोई लार्जेस्ट ऑड नंबर बोले तो उसे क्या बोलते हैं, नॉट डिफाइंड, कुछ भी हो सकता है, पता थोड़ी लगा सकते हैं आप, है ना। ठीक, तो स्मॉलेस्ट ऑड नंबर एक है, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात प्लस नौ, ऐसे ऐसे करके वो कहाँ तक जाएगा, चौवालीस। लेकिन चौवालीस तो आपका क्या है, फोर्टी फोर तो आपका इवन नंबर है, सम संख्या है, तो इसलिए वो कहाँ तक जाएगा, केवल तैंतालीस तक जाएगा। तो ये बोल रहा है कि एक से तैंतालीस तक के सारे अगर विषम संख्याओं को जोड़ लिया जाए तो उसका योग क्या होगा। अभी देखिए बच्चे इसमें क्या करते हैं, यहाँ पे ए पी जी पी से या सम ऑफ सीरीज से वो S N equal to N upon two, two A plus N minus one upon D का फॉर्मूला लगाते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है, आपको थोड़ा स्मार्ट बनना है, आपको थोड़ा अपना समय बचाना है। मैं आपको इसका अच्छा तरीका बताता हूँ, कुछ बेसिक चीज़ें आपको बता देता हूँ, यहीं पे नोट कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट मैं ये आ, क्लास करवा रहा हूँ। ये केवल PREVIOUS_YEAR_PAPER नहीं है, ये आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट पेपर है, समझिए। मैं एक एक कॉन्सेप्ट डिस्कस कर दूंगा। अगर आपका समेशन पे क्वेश्चन आता है, अगर आपसे किसी सीरीज का योग पूछता है, सीरीज समेशन पे क्वेश्चन पूछता है, तो आपको कुछ बिंदु ध्यान रखना चाहिए। एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार ऐसे ऐसे करके एन, जहाँ पे एन क्या है, नेचुरल नंबर है, एक प्राकृतिक संख्या है, नेचुरल नंबर है, एक प्राकृतिक संख्या है। इसका जो फॉर्मूला होता है समेशन का, इसका होता है n into N plus one upon two. ये आपका पहला पॉइंट हुआ। दूसरा है कि अगर हम सारे इवन नंबर को जोड़ लें, मतलब सबसे छोटी सम संख्या कौन सी होती है, जीरो होती है, लेकिन जब हम नेचुरल नंबर की बात करें तो हम कहाँ से स्टार्ट करेंगे, दो से स्टार्ट करेंगे, दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ ऐसे ऐसे करके एन, जहाँ पे एन क्या है आपका नेचुरल नंबर है, और यहाँ पे ये ऑड है तो यहाँ पे ये क्या है, इवन नंबर है। बात समझ में आ गई, सम संख्या है। तो दो चार छः आठ ऐसे ऐसे करके एन पे जाएगा, तो इसका जो फॉर्मूला होता है ये क्या होता है, n into N plus one होता है। इसे आप कहीं नोट भी कर लीजिएगा या स्क्रीन शॉट ले लीजिएगा। लास्ट टाइम में जब आप परीक्षा देने जाओगे तो लास्ट के आधा एक घंटा में अगर रिवाइज कर लोगे तो बहुत ही ज़्यादा ही आपको फ़ायदा मिलने वाला है, यकीन मानिए। चलिए, अगर हम सारे विषम संख्याओं को जोड़ें, एक प्लस तीन प्लस पाँच प्लस सात ऐसे ऐसे करके एन तक जाएँ, जहाँ पे एन क्या है, नेचुरल नंबर है, और फिर ये क्या है, ऑड है, है ना। ये सॉरी यहाँ पे तो नेचुरल नंबर है, ये ऑड नहीं है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे अगर ये ये इवन है और ये अगर ऑड है, एन की वैल्यू कोई ऑड वैल्यू है, यहाँ पे एन की वैल्यू कोई इवन वैल्यू है, तो ऑड वाले के लिए फॉर्मूला क्या हो जाएगा, एन स्क्वायर हो जाएगा। एन यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स है, नंबर ऑफ टर्म्स है, N is equal to number of terms. अभी मैं एकदम क्लियर करूंगा ताकि आपको ये कंफ्यूजन ना हो, फॉर्मूला भी आप लिख लीजिए। इवन नंबर में क्या हो जाएगा, एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म्स है, कितने टर्म हैं उसमें, कितने पद हैं उसमें, ठीक है ना। यहाँ पे भी एन क्या है, नंबर ऑफ टर्म है। अभी मैं एग्जैक्टली बताऊंगा। तो ये तीन फॉर्मूला आपका बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। यहीं पे मैं कुछ और बता दे रहा हूँ आपको समेशन पे ही, ताकि आपको वो याद रहे। चलिए, चौथा नंबर देख लेते हैं कि अगर आपका कोई भी नंबर स्क्वायर में हो, one square plus two square plus three square plus four square ऐसे ऐसे करके प्लस एन स्क्वायर हो, तो उसका फॉर्मूला होता है n into n plus one into two n plus one upon six. ये नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, पूछ लेता है डायरेक्ट ही। अगर ये क्यूब हो, one cube plus two cube plus three cube plus four cube ऐसे ऐसे करके एन क्यूब पर, तो इसका फॉर्मूला होता है n into n plus one upon two और होल का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो ये पांच फॉर्मूले आपके समेशन के बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे आप कहीं लिख लीजिए अपने नोट्स में बना के, या आप कहीं स्क्रीनशॉट ले लीजिए जो आपको लास्ट टाइम में रिवाइज होगा, ठीक है ना, वो आपको बहुत ही हेल्पफुल होगा। अभी देखते हैं ये क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक से लेके चौवालीस तक के विषम संख्याओं का योग क्या है। तो विषम संख्याओं की बात कर रहा है तो हम किस वाले फॉर्मूले पे आएंगे, इस वाले तीसरे नंबर फॉर्मूले पे आएंगे। तीसरा नंबर का फॉर्मूला क्या कह रहा है कि अगर एक तीन पाँच सात एन पद तक जाता है तो उसका क्या आएगा, एन स्क्वायर। अब सबसे बड़ी बात है, हमें यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन में निकालना है कि एन का क्या है, यहाँ पे एन की वैल्यू क्या है। तो एन की वैल्यू निकालने के लिए आप हमेशा ध्यान रखो, यहाँ पे मैं कर दे रहा हूँ छोटा सा, ए एन इक्वल टू होता है a plus n minus one upon d. ये ए एन मतलब लास्ट पद होता है, ये पहला पद होता है, और एन ये टोटल नंबर ऑफ पद होता है। तो लास्ट पद आपका क्या होगा, क्योंकि ये भले चौवालीस तक बोला था लेकिन आप तो जाओगे 43 तक ही, क्योंकि विषम संख्या की बात कर रहे हैं, कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन तो, तो यहाँ पे रखोगे 43, शुरुआत आपका एक से होगा, एन माइनस वन और डी क्या है, कॉमन डिफरेंस है। आपकी सीरीज में डिफरेंस क्या है, तो एक और तीन के बीच में कितने का अंतर है, दो, इसके इसके बीच का कितना अंतर है, दो, इसके इसके बीच में कितना अंतर है, दो, तो ये दो आपका क्या हो जाएगा, कॉमन डिफरेंस हो जाएगा, हर पद के बीच में अंतर कितना है, ठीक है। अभी इसे सॉल्व कर लेते हैं, तो इसे मैं मिटाल दे रहा हूँ। अगर इसे सॉल्व कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे तैंतालीस माइनस एक बयालीस हो जाएगा, अगर एक इधर आएगा तो ठीक है ना, एक इधर आएगा तो तैंतालीस माइनस एक बयालीस हो जाएगा, ये हो जाएगा n minus one into two, ये टू इसे कट करेगा तो इक्कीस हो जाएगा, इधर बचेगा एन माइनस वन, और फिर वन इधर आएगा तो ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी टू, तो एन की वैल्यू जो हो जाएगी ट्वेंटी टू हो जाएगी। यानी कि यही तो आपको निकालना था। आप जानते हो कि जब विषम संख्याओं के योग निकालना होता है तो क्या होता है, फॉर्मूला एन स्क्वायर होता है, जहाँ पे एन क्या होता है, नंबर ऑफ टर्म्स, यही मैं बोला था नंबर ऑफ टर्म कितना है, तो सीधा आपका आंसर आ जाएगा बाईस का स्क्वायर, यानी कि चार सौ चौरासी आपका कहाँ पे है, ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब हो जाएगा। समझ में आ गया? जिन्हें ना समझ में आया हो तुरंत ही थोड़ा सा पीछे जाएं और उसे रिवाइज कर लें, ठीक है। चलिए हम आते हैं तीसरे क्वेश्चन पे। 103 नंबर क्वेश्चन है ये, यहाँ पे मैं थोड़ा इरेज कर ले रहा हूँ ताकि आपको बताने में आसानी रहे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है ये, आप एकदम कंसंट्रेशन के साथ पढ़िएगा। जितना क्वेश्चन मैं कवर करा दूंगा ये मात्र 50 क्वेश्चन नहीं है, आप मान के चलो कि इस 50 क्वेश्चन में आपके 500 प्लस क्वेश्चन छुपे हुए हैं। अगर आप ये क्लास ध्यान से देख ले तो मान के चले कि 500 क्वेश्चन में आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। मैं सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर करके चलूंगा, इसलिए मैं स्पेशली ये क्लास आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही ज़्यादा डिमांड के बाद। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 103 क्या कह रहा है कि 499409 में सभी n के स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा। प्लेस वैल्यू की बात कर रहा है। प्लेस वैल्यू की बात जानते हो, अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो मैं बता दूं। दो चीज़ें नंबर सिस्टम में होती है, एक होता है फेस वैल्यू और एक होता है प्लेस वैल्यू। प्लेस वैल्यू को बोलते हैं स्थानीय मान, स्थानीय मान, एक मिनट, हम्म, स्थानीय मान बोलते हैं प्लेस वैल्यू को, ठीक। और फेस वैल्यू को होता है जो फेस कर रहा है, मतलब उसका जो ओरिजिनल है, ठीक है ना, मेन वैल्यू जो है उसे फेस वैल्यू कहते हैं। जैसे अभी मैं आपको समझाऊं, 112 मान लो कोई नंबर है तो इसमें इसका फेस वैल्यू जो है वो 2 है और प्लेस वैल्यू क्या है, इकाई के स्थान पे है, तो ये क्या है, 1 है, और 1 का 2 से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लेस वैल्यू भी 2 हो जाएगी। जैसे यहाँ पे क्या है, फेस वैल्यू तो 1 है, फेस वैल्यू 1 है जो उसका ओरिजिनल मान है, लेकिन प्लेस वैल्यू क्या है, प्लेस वैल्यू है आपका वन इंटू टेन, क्योंकि ये दहाई के स्थान पे है तो 1 से 10 का गुणा कर देंगे। ठीक ऐसे इसका क्या है, फेस वैल्यू तो यहाँ पे भी 1 है, लेकिन प्लेस वैल्यू क्या हो जाएगा, वन इंटू हंड्रेड, क्योंकि सैकड़ा के स्थान पे है, 100 डिजिट पे है। तो प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू समझ गए। बस यही पूछ रहा है कि इसमें जितने भी 9 हैं उनके सभी स्थानीय मानों का योगफल क्या होगा। तो देखो भाई, इसका स्थानीय मान क्या है, 9 गुणे एक यानी कि 9। इसका स्थानीय मान क्या है, 9 गुणे इकाई दहाई सैकड़ा हजार, नौ हजार। नौ गुणे एक हजार यानी कि इसका मान है नौ हजार। इसका क्या है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार, यानी कि नौ गुणे दस हजार, तो कितना हो जाएगा, नब्बे हजार। और इन्हीं तीनों को जोड़ लो तो आपका उत्तर हो जाएगा तो नब्बे हजार। ठीक है, उसके बाद उसमें नौ हज़ार जोड़ोगे तो निन्यानवे हज़ार और नौ और जोड़ोगे तो निन्यानवे हज़ार नौ, यानी कि निन्यानवे जीरो जीरो नौ ये आपका वैल्यू होगा। ऑप्शन कौन सा आपका, ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। तो बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट था फेस वैल्यू और प्लेस वैल्यू पे, उस पर इसने पूछ लिया है क्वेश्चन, कई बार क्वेश्चन पूछ लेता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी से, टाइम को ध्यान में रखते हुए। क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन आप भी साथ साथ पे पढ़ते चाहिए, मैं भी पढ़ता चलूंगा ताकि आपको भी आसानी रहे, मुझे भी आसानी रहे, कुछ भी छोड़ना नहीं है यहाँ पे। चलिए देखते हैं।
आंकड़े दो तीन दो चार पाँच दो दो छः दो में दो की बारंबारता क्या है? बारंबारता मतलब होता है फ्रीक्वेंसी, कोई भी टर्म कितनी बार आ रहा है, ये स्टेटिस्टिक का क्वेश्चन है आपका, ठीक है, पूछ लेता है और फिर हो सकता है पूछ ले, इस पर ध्यान देना है। कुछ टर्म्स होते हैं जैसे मीन होता है, मीडियन होता है, मीन मतलब माध्य हिंदी में बोलते हैं, मीडियन मतलब माध्यिका होते हैं, मोड होता है, फ्रीक्वेंसी होता है जिसे बारंबारता बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, क्या पूछ रहा है? फ्रीक्वेंसी पूछ रहा है, वो भी दो की फ्रीक्वेंसी। दो की फ्रीक्वेंसी मतलब दो कितनी बार आया है। बारंबारता मतलब कोई भी टर्म कितनी बार आया है, तो दो एक बार आया है, दो दो तीन और एक चार और एक पाँच, पाँच बार मुझे दो दिख रहा है, तो दो की बारंबारता क्या हो जाएगी? पाँच हो जाएगी। चलिए हाँ, तो हम प्रश्न संख्या पाँच पे आते हैं। प्रश्न संख्या पाँच क्या कह रहा है एक बार देख लेते हैं। कह रहा है कि दो संख्याओं का दो संख्याओं का अंतर बड़ी संख्या के 20% प्रतिशत, 20 प्रतिशत, वो परसेंट और प्रतिशत दोनों एक साथ नहीं यूज करना चाहिए एग्जाम में। चलिए, दो संख्याओं का अंतर बड़ी संख्या के 20% के बराबर है, यदि छोटी संख्या 12 है तो बड़ी संख्या क्या है। देखिए ऐसे क्वेश्चन में मैं आपको एकदम बताऊंगा कि जब भी ऐसा क्वेश्चन आए तो सबसे पहले आप गो थ्रू ऑप्शन से जाया करिए। किससे? गो थ्रू ऑप्शन से। कैसे, एक बार देखते हैं। अगर वो संख्या, छोटी संख्या 12 है तो बड़ी संख्या पूछ रहा है, तो भाई 10 तो एकदम नहीं हो सकता, क्योंकि वो क्या बोल रहा है, बड़ी संख्या चाहिए, तो हाँ बड़ी संख्या 12 से 10 तो छोटी हो जाएगी। 18 एक बार देख लेते हैं, अगर बड़ी संख्या 18 है और छोटी संख्या 12 है तो बोल रहा है इसके बीच का अंतर 18 माइनस बारह कितना आएगा भाई, 6 आएगा। इसके बीच का जो अंतर है वो बड़ी संख्या के 20% के बराबर है। क्या ये 6 18 का 20% है किसी एंगल पे? भाई 18 का अगर 20% निकालेंगे तो 18 दूना 36 है ना, नहीं होगा किसी कीमत पे, इसलिए ये तो नहीं हो सकता है। एक बार 12 देख लेते हैं, 12 भी नहीं होगा क्योंकि ये छोटी संख्या भी 12 बड़ी संख्या भी 12 कैसे होगा, तो ऑप्शन आपके पास केवल बचता है 15, इसलिए तुरंत ऑप्शन होगा 15। तो देखिए ऐसे जो क्वेश्चन है ऐसे आपको लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप थोड़ा अपना दिमाग यूज करते हैं तो। लेकिन हम एक बार 15 पे भी चेक कर लें कि अगर बड़ी संख्या 15 है छोटी संख्या 12 है तो अंतर कितना आएगा, 3 आएगा, और 15 का 20% क्या होगा, 3 ही तो होगा। 20% अगर हम 15 का निकालेंगे तो 20 बटे सौ गुणे 15, ये एक बटे पाँच कितना आएगा, 3 ही तो आएगा, तो यही आपका उत्तर सही हो जाएगा। तो थोड़ा सा दिमाग से खेलना होता है एग्जाम में, कुछ इतना बड़ा सा नहीं होता है, सब कुछ बहुत मैथ बहुत आसान सी चीज़ है, बस आपका दिमाग बहुत अच्छा चलना चाहिए, आपके सारे कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 106 क्या कह रहा है, किसी संख्या के 40% का 16% यदि 8 के बराबर है तो वह संख्या क्या होगी। बोल रहा है कि कोई संख्या है उसका 40% का 16% 8 के बराबर है। तो देखिए दो तरीके हैं, एक तो आप ऑप्शन से कर सकते हो, एक आप डायरेक्ट कर सकते हो। एक्स ले लो, एक्स का 40% मतलब 40 बटे सौ, इसका 16% मतलब कि 16 बटे सौ आठ के बराबर है, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है तो बहुत आसान है, ये कट इतना जीरो जीरो हट ही जाएगा, दो दूनी चार, दो पंचे दस, यहाँ पे सोलह है तो चार चौक सोलह, पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस अगर उधर जाएगा तो आठ गुणे एक सौ पच्चीस हो जाएगा एक हज़ार, और नीचे आएगा फिर से कितना, चार दूनी आठ, आठ आठ कट जाएगा तो यहाँ पे कितना बचेगा, केवल 125 बचेगा। तो वो संख्या क्या आएगी, 125 आएगी। 115 नहीं है, 125 है, ध्यान रखिएगा। तो संख्या क्या हो जाएगी, 125 हो जाएगी। इसे आप ऐसे भी कर सकते हो, 40% और 16% दोनों आपस में अगर गुणा कर लो, 40 और 16 का आपस में गुणा कर लो तो कितना होगा, 16 चौके चौंसठ, यानी कि 6.4% बराबर 8 है। तो संख्या अपने आप में 100% होती है, तो आठ बटे छः पॉइंट चार गुणे सौ, ऐसे आप कर सकते हो। तो ये सीधा क्या हो जाएगा, यहाँ से पॉइंट हटाओ जीरो, यहाँ पे बढ़ा दो, आठ अट्ठाईस चौंसठ, और ये कितनी बार कटेगा, 125 बार कटेगा। तो ये आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो आसान क्वेश्चन था, परसेंटेज बेस्ड क्वेश्चन था। ये आपका 2006 के पेपर में पूछा गया था, जो 25 तारीख को हुआ था 2008 में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 107 देखते हैं क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 107 कह रहा है कि x में x का 8% जोड़ने पर एक संख्या प्राप्त होती है, वह संख्या x को निम्न में से गुणा करने पर प्राप्त होगी। देखिए सब क्वेश्चन होते हैं कि लैंग्वेज सबको कंफ्यूज करते हैं, क्वेश्चन में कुछ कोई दम नहीं है। बोला x में x का 8% जोड़ें, अगर x में x का 8% जोड़ें, 8% ऑफ x है ना, यहाँ पे का हटा के मैं ऑफ हटा के सीधा हिंदी में का लिख देता हूँ, वरना आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे। X में x का 8% अगर जोड़ें तो हमें जो संख्या प्राप्त होगी वो इस ऑप्शन में से किससे गुणा कर दिया जाए कि वही संख्या प्राप्त हो जाए। तो एक बार देखते हैं प्राप्त क्या हो रहा है, x और x का 8% कितना हो जाएगा, आठ बटे सौ गुणे x, यानी कि ये point zero eight into x, यानी x plus zero point zero eight x, यानी कि हो जाएगा वन पॉइंट जीरो एट एक्स। तो वही बोल रहा है कि आप जब x में x का 8% जोड़ो तो ये संख्या मिल रही है, तो ये किससे गुणा कर दिया जाए ऑप्शन में से कि यही मिले। तो देखिए साफ साफ आपको ऑप्शन नहीं दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, 1.08, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जल्दी से, कम समय में बहुत कुछ सीखना है, है ना। क्या कह रहा है क्वेश्चन, किसी संख्या का 10% उसी संख्या के 20% से 4 कम है तो संख्या होगी, कोई भी संख्या है उसका 10% उसी संख्या के 20%। एक बात आप हमेशा ध्यान रखिएगा, जब किसी पर्टिकुलर नंबर का ही 10% रखा जाए, उसी नंबर का 20% लिया जाए तो आप इनमें से डायरेक्ट माइनस कर सकते हो, क्योंकि दोनों का डिफरेंस एक ही है। तो सीधा ये बोलिए कि 10% यानी 20% माइनस 10%, यही तो बोल रहा है कि उससे 4 कम है, है ना, ये वाली संख्या, ये वाली संख्या से 4 कम है। तो अगर इसमें से ये माइनस कर दिया जाए, 20% माइनस 10% बराबर क्या आएगा, 10%, और ये किसके बराबर होगा, 4 के। तो 10% बराबर 4 होगा, तो बोल रहा है वो संख्या क्या होगी, आप हमेशा परसेंटेज के चैप्टर में याद रखिएगा कि कोई भी संख्या अपने आप की 100% होती है। कोई भी संख्या अपने आप की 100% होगी तो 10% बराबर 4 है तो वो संख्या अपने आप की 100% है, मतलब 100% बराबर क्या होगा, तो चार बटे दस गुणे सौ, यानी ये 10 इसे 10 बार काटेगा, वो संख्या कितनी हो जाएगी, 40 हो जाएगी, जो कि आपका ऑप्शन डी कह रहा है। तो बहुत ही आसान तरीके से लगा सकते हैं। एक बार मैं इस पर थोड़ा सा फिर से फोकस कर दूं कि कोई भी संख्या अपने आप में 100% होती है, इसका मतलब क्या है। जो बच्चे आ, मेरा परसेंटेज चैप्टर देखे होंगे, यूट्यूब पे ही देखे होंगे या क्लास में लिए होंगे, उन्हें बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी मैं ये बात क्या कह रहा हूँ। जो नहीं देखे हैं उन्हें मैं बता दूँ कि जैसे मान के चलिए कि अगर मैं दो बोलूँ, दो का एक, ये एक, एक प्लस एक मिलके बना हुआ है, तो ये एक जो है, जो है इस दो का कितना है, आधा है, तो आधा ही तो है, और आधा मतलब क्या है, पचास परसेंट है। ऐसे ही अगर मैं इस एक का जीरो पॉइंट फाइव लूँ तो वो कितना हो जाएगा, पच्चीस परसेंट हो जाएगा। जैसे अभी दस है, दस का जो एक क्या है, ये दस परसेंट है, दो क्या है, ये बीस परसेंट है, तीन क्या है दस का, तीस परसेंट है, ऐसे चार क्या है, चालीस परसेंट है, ऐसे पाँच क्या है, पचास परसेंट है, ठीक ऐसे दस क्या है, सौ परसेंट है कि नहीं है। तो कोई भी संख्या अपने आप की क्या होती है, हंड्रेड परसेंट होती है, बस यही कहने का मतलब था। चलिए देरी ना करते हुए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका वन जीरो नाइन क्या कह रहा है, एक व्यापारी कुछ सामान एक सौ पचास रुपए में खरीदता है, यदि अतिरिक्त खर्च बारह परसेंट हो तो दस परसेंट लाभ कमाने के लिए विक्रय मूल्य क्या होगा। आसान सा क्वेश्चन है, क्रय विक्रय पे है, देख लेते हैं एक बार क्या है इसका। हम्म कह रहे हैं कि एक व्यापारी एक सौ पचास रुपए में सामान खरीदता है, यानी कि उसकी जो सीपी होगी वो क्या होगी, एक सौ पचास रुपए होगी। बोल रहा है यदि अतिरिक्त खर्च बारह परसेंट हो, भाई हो सकता है वो सामान खरीदा, उसको फिर ट्रेवल कॉस्ट में वो सामान वामान लेके आया हो, रिक्शा का ऑटो का जो रुपया दिया होगा, वो सीपी का कितना है, बारह परसेंट है। तो सीपी का बारह परसेंट मतलब एक सौ पचास का बारह परसेंट कितना हो जाएगा, यानी बारह बटे सौ। जब भी परसेंट हटाते हैं तो नीचे सौ आ जाता है, तो ये कितना आ जाएगा, जीरो जीरो तो कट जाएगा, पाँच दूनी दस, पाँच तिहाई पंद्रह, ये हो जाएगा छः, यानी कि कितना आएगा अट्ठारह, यानी इसका अट्ठारह रुपया एक्स्ट्रा खर्चा होता है। तो कुल लागत उसकी कितनी आ गई, एक सौ पचास प्लस अट्ठारह, तो फाइनल जो सीपी हो जाएगी वन सिक्स एट हो जाएगा। अब बोल रहा है कि दस परसेंट लाभ कमाने के लिए कितना दें, तो हमेशा लाभ या हानि सीपी पे कैलकुलेट की जाती है। तो सीपी आपकी फाइनल है एक सौ अड़सठ, इसका दस परसेंट कितना हो जाएगा, दस परसेंट निकालना है तो पीछे से एक दशमलव यहाँ पे लगा दो तो इसका दस परसेंट हो जाएगा सोलह पॉइंट आठ, यानी एक सौ अड़सठ में सोलह दशमलव आठ जोड़ दो तो ये आठ हो जाएगा, आठ छः चौदह, छः एक सात एक आठ, यानी कि एक सौ चौरासी दशमलव आठ। कौन सा ऑप्शन दिख रहा है भाई आपका, ऑप्शन बी आपका दिख रहा है, तो यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ही आसान है, मैं एक एक कॉन्सेप्ट क्लियर करता चलूंगा, आपको सब कुछ बहुत अच्छे से बताऊंगा।
मान के चलिए कि ये अगर TARGET 90 है तो 90 से एक भी क्वेश्चन नीचे नहीं आएगा। 90 प्रश्न आप परीक्षा में सही करके आएंगे। बस टीम के द्वारा कराए गए सारे REVISION COURSE बहुत अच्छे से कर लीजिए। और इसमें एक एक्स्ट्रा काम आपको और करना पड़ेगा अपनी तरफ से, वो है आपको टेस्ट प्रैक्टिस करना पड़ेगा। जितना ही ज़्यादा आप टेस्ट लगा लोगे अंतिम समय में उतना ही फ़ायदा है। लास्ट के 10 दिन में कम से कम कोशिश करिए 10, वो भी ऐसे नहीं कि लास्ट में 22 से इधर 12 मार्च से लेके 22 मार्च, नहीं, अभी से लेके 1 मार्च से लेके 15 मार्च के बीच में 10 से 12 टेस्ट आप लगाइए ही लगाइए मिनिमम के। कोई आपका सिलेक्शन रोक नहीं पाएगा, ये मैं गारंटी ले रहा हूँ, अगर आप टीम के द्वारा बताए हुए स्ट्रेटजी भी चल रही है तो। तो क्वेश्चन नंबर 110 क्या कह रहा है, किसी विद्यालय की परीक्षा में 30% छात्र गणित में अनुत्तीर्ण हुए, मतलब फेल की बात कर रहा है अनुत्तीर्ण की। 30% जो बच्चे हैं वो किस में फेल हुए हैं, मैथ्स में फेल हुए हैं, गणित में फेल हुए हैं। फिर बोला 40% छात्र जो हैं भूगर्भ विज्ञान में फेल हुए हैं, 40% जो हुए हैं वो जियोलॉजी में हुए हैं, ठीक है, भूगर्भ विज्ञान में हुए हैं। 20% जो ये सारे फेल का आंकड़ा दिया हुआ है, 20% जो छात्र है वो किस में हुए हैं, दोनों में हुए हैं, बोथ में हुए हैं। तो पूछ रहा है कि उत्तीर्ण छात्र का प्रतिशत क्या है। ये बहुत पेट क्वेश्चन है, कई एग्जाम में पूछता है, बार बार पूछता है। इसका मैं एक आपको बता देता हूँ। यहाँ पे एक टर्म होता है ए यूनियन बी बराबर A plus B minus A intersection B. ये यूनियन और क्या है मैं बताता हूँ। सेट थियरी का क्वेश्चन होता है, परसेंटेज बेस्ड पे होता है। ये आपका ये वेन डायग्राम भी कुछ लोग बोलते हैं, वेन डायग्राम होता है। ये मान लिया ए है, ये मान लिया बी है, ठीक है। और ये जो एरिया होता है इसे बोलते हैं दोनों का ओवरलैपिंग एरिया, मतलब दोनों में कॉमन एरिया। मतलब जैसे अभी समझिए कि 30% लोग यहाँ पे फेल हुए और 40% लोग यहाँ पे फेल हुए और 20% हैं जो दोनों में कॉमन है, मतलब वो मैथ में भी फेल हुए हैं और भूगर्भ विज्ञान में भी फेल हुए हैं, वो 20% है। तो देखिए ये अगर मैथ है और अगर ये क्या है भूगर्भ विज्ञान है, तो मैथ में फेल होने वाले ये पूरे हैं। मैं दूसरी पेन से आपको दिखाता हूँ। ये जो पूरा पोर्शन है ये किसके हैं, मैथ वाले हैं। ये जो पूरा पोर्शन है ये भूगर्भ विज्ञान वाले हैं। इसे मैं दूसरे पेन से ले लेता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो, ठीक है। एक मिनट मैं आपको एकदम एग्जैक्ट बताऊंगा डायग्राम के साथ, है ना। ये मान के चलिए कि ये क्या हो गए, भूगर्भ विज्ञान वाले हो गए, है ना, जियोलॉजी वाले हो गए। अभी इसमें देखा जाए तो ये एरिया दोनों में कॉमन है कि नहीं, यहाँ भी और यहाँ भी, तो ये एरिया दोनों में क्या हो गई, कॉमन हो गई। तो यही बोल रहा है, इसको बोलते हैं ए इंटरसेक्शन बी। ये पोर्शन है ओनली बी, ये पोर्शन है ओनली ए, और अगर सबको मिला लिया जाए तो इसे बोलते हैं ए यूनियन बी। सबको एक साथ जोड़ लिया जाए तो ए यूनियन बी। तो यहाँ पे ए की वैल्यू दिया है, यहाँ पे बी की वैल्यू दिया है और कॉमन वाले की वैल्यू दिया है, तो हमें पूरे की वैल्यू पता चल जाएगी नहीं, कुल कुल फेल कितने हुए, है ना, कुल फेल कितने हुए, जोड़ लो भाई 30% प्लस 40% माइनस का 20%, तो 30 40 70, 70 माइनस 20 कितना हो जाएंगे, 50% ऐसे हैं जो ए यूनियन बी हैं, मतलब कि 50% लोग फेल हो गए हैं। तो अगर 50% लोग फेल हो गए तो पास कितने हो गए? कोई भी चीज़ अपने आप में 100% होती है, 50 फेल है तो 50 ही तो पास होंगे, तो पास परसेंटेज कितना आ जाएगा? 50%, यानी कि आपका उत्तर भी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 111, 111, प्रश्न संख्या 111 क्या कह रहा है देखते हैं। सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टीसीएस भी ऐसे करा रही हैं, बहुत सारे प्रश्न दे रही हैं, लेकिन सो, आप सोचिए कि ये 2008 में इतना अच्छा प्रश्न दिया था। आधे बच्चे तो इसे देख के भाग जाते हैं कि अरे यार ये तो मुझसे नहीं लगा, लेकिन ऐसा नहीं है। सारे सिमेट्रिक नंबर हैं, सारे आसान हैं, सब कुछ होगा। देख लेते हैं कि इसकी वैल्यू क्या आएगी। एक बटे पाँच डिवाइडेड बाई एक बटे पाँच का एक बटे पाँच। देखिए ये हमेशा बॉडमॉस पे लगता है। बॉडमॉस हमेशा याद रखिए, बी फॉर होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट तीन प्रकार के होते हैं और ये प्रायोरिटी सबसे पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, फिर इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। ओ फॉर होता है ऑफ, हिंदी में इसे बोलते हैं का यानी कि गुणा। डी फॉर होता है डिवीजन यानी कि भाग, एम फॉर होता है मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुणा, ए फॉर होता है जोड़ यानी कि प्लस, एस फॉर होता है सब्सट्रैक्शन यानी कि माइनस। आपका ये प्रायोरिटी होना चाहिए। आपको सबसे पहले आप किसी भी क्वेश्चन का ब्रैकेट दिखेगा तो ब्रैकेट सॉल्व करोगे, फिर उसमें कहीं का या ऑफ दिखेगा तो उसे सॉल्व करोगे, उसमें फिर कहीं भाग दिखेगा उसे सॉल्व करोगे, फिर गुणा करोगे, फिर जोड़ोगे, फिर घटाओगे। और इस प्रोसेस को अगर सॉल्व इस प्रोसेस से चल रही है तो प्रश्न आपका कभी गलत नहीं होगा। हम भी ऐसे करेंगे। इस पूरे एक्सप्रेशन में हमें सबसे पहले ब्रैकेट कहीं दिख रहा है, हाँ ब्रैकेट यहाँ पे दिख रहा है, इसे सॉल्व कर लेते हैं। पाँच माइनस एक बटे पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच गुणे पच्चीस माइनस एक चौबीस बटे पाँच, ये इसकी वैल्यू होगा चौबीस बटे पाँच। ऐसे ही रखे रहने देते हैं। अब जहाँ पे का का दिख रहा है वो देख लेते हैं, एक यहाँ पे का है और एक यहाँ पे का है। तो अगर हम इसे सॉल्व करें तो एक बटे पाँच का एक बटे पाँच, मतलब एक बटे पाँच का एक बटे पाँच ये पूछ रहा है, तो ये कितना हो जाएगा एक बटे पच्चीस। इसकी वैल्यू एक बटे पच्चीस ठीक है, ऐसे इसकी भी वैल्यू एक बटे पच्चीस हो जाएगा। अब देखते हैं इसके बाद हमें क्या सॉल्व करना होगा, इसके बाद हमें डिवाइड करना होगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं डिवाइड कहाँ कहाँ है। हम एक्सप्रेशन को एक बार फिर से लेते हैं थोड़ा सिंप्लीफाई के बाद, five plus five into five upon five into five plus five, ये पहला वाला एक्सप्रेशन है, इंटू इसे जब सॉल्व किए इतने को इतने को किए तो एक बटे पच्चीस आया, और उसके बाद ये डिवाइड का आ, लगा हुआ है, डिवाइड है, हाँ ये डिवाइड है, प्लस नहीं है, ठीक है, डिवाइड है यहाँ पे। तो सबसे पहले हम का को सॉल्व किए तो एक बटे पच्चीस आया, तो एक बटे पाँच डिवाइडेड बाई एक बटे पच्चीस ऊपर है, और नीचे भी ऐसे एक बटे पच्चीस डिवाइडेड बाई एक बटे पाँच है, माइनस इसे सिंप्लीफाई किए थे तो ये आया था चौबीस बटे पाँच, और यहाँ पे गुणे एक बटे दो बटे दस, ये हमारा सिंप्लीफाई करके आया। चलिए हम आते हैं इसे और भी सॉल्व करते हैं। हम्म इतना करने के बाद क्या होगा, दूसरी पेन ले लेते हैं, ठीक है। अभी क्या सॉल्व करना है, अभी हमें डिवाइड सॉल्व करना है। एक डिवाइड आपको यहाँ दिख रहा है, एक डिवाइड आपको यहाँ दिख रहा है और एक डिवाइड आपको यहाँ दिख रहा है, और तो कहीं डिवाइड नहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ठीक है। ये चौबीस बटे पाँच है तो उसे सिंप्लीफाई नहीं कर सकते। ये दो बटे दस हो जाएगा एक बटे पाँच, और ये एक बटे पाँच ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। चलिए तो इसे इसे अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे करते हैं एक बटे पाँच डिवाइडेड बाई एक बटे पच्चीस, इसे लिख सकते हैं एक बटे पाँच बटे एक बटे पच्चीस। ये नीचे नीचे वाले, नीचे और ऊपर वाले एक साथ गुणा हो जाते हैं, बीच बीच वाले आपस में गुणा हो जाते हैं, तो ये हो जाएगा एक गुणे पच्चीस बटे पाँच गुणे एक यानी कि पाँच। इसकी वैल्यू क्या आएगी, पाँच आएगी ऊपर वाले की। और ये भी एक्सप्रेशन सेम है, एक बटे पच्चीस सेम नहीं है, देखिएगा यहीं पे अंतर हो जाता है, एक बटे पच्चीस बटे एक बटे पाँच ऐसे करेंगे तो ये पाँच ऊपर जाएगा और ये पच्चीस नीचे आएगा तो ये आएगा पाँच बटे पच्चीस, इसकी वैल्यू आएगा एक बटे पाँच। तो ऊपर आया पाँच और नीचे क्या आया, अगर इसे हम सिंप्लीफाई करें तो एक बटे पाँच बटे एक बटे पच्चीस जब हम किए तो ऊपर आया पाँच और नीचे आया एक बटे पाँच। आगे बात समझ में, ठीक। अभी देखते हैं, इसे मैं रफ कर दूं यहीं पे। इसे अगर हम आगे लिखें, सिंप्लीफिकेशन है थोड़ा तो सिंप्लीफाई जाएगा, आप इसे बॉडमास पे करोगे तो आपका आसानी से सॉल्व हो जाएगा, कोई आपकी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हमारा था पाँच प्लस पाँच गुणे पाँच, फिर था नीचे उसी के डिनोमिनेटर में पाँच गुणे पाँच प्लस पाँच, थोड़ा लेंदी है ज़रूर, लेकिन अगर हम बॉडमास से करते हैं तो इसे बहुत आसानी से कर लेंगे, कोई भी इशू नहीं होगा। वहाँ पे आपको थोड़ा पेशेंस दिखाना है, लेकिन एक हिदायत मैं आपको देता हूँ कि अगर एग्जाम में ऐसे प्रश्न आते हैं तो उन्हें सबसे लास्ट में करिएगा, भले ही आसान होते हैं लेकिन ये आपका समय तो कन्फर्म लेके जाएगा ही, और कहीं भी सिंप्लीफिकेशन में थोड़ी सी गलती कर देंगे तो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हम कहाँ तक पहुँच गए थे एक बार देख लेते हैं रिजल्ट में। तो हम सिंप्लीफाई करके हमारा कुछ ऐसा आ गया था, तीस बटे तीस गुणे एक बटे पाँच गुणे यहाँ पे पच्चीस बटे एक ऐसे कर लें, अगर मैं उस वाले टर्म को एक्सपेंड करके लिख लूँ, यहाँ पे एक बटे पच्चीस गुणे पाँच बटे एक माइनस चौबीस बटे पाँच और यहाँ पे समथिंग करके पाँच, ये हमारा एक्सप्रेशन कुछ बच रहा था। इसे हम सिंप्लीफाई करेंगे तो पाँच पाँच कट जाएगा, यहाँ पे एक बटे पाँच छोड़ेगा और यहाँ पे ऊपर पाँच छोड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा पाँच पाँच, ये तो एक हो गया। थोड़ा मैं सीधा लिख देता हूँ वरना आप लोग कंफ्यूज हो गए। ये हो जाएगा एक गुणे ऊपर कटके आपका बचेगा पाँच बटे एक बटे एक बटे पाँच और यहाँ पे बचेगा माइनस का चौबीस। इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे तो आ जाएगा पच्चीस, क्योंकि ये पाँच ऊपर जाएगा, एक से गुणा होगा पच्चीस माइनस चौबीस, यानी कि वैल्यू आपकी आ जाएगी एक, तो ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। थोड़ा बहुत क्वेश्चन नंबर 112 क्या कह रहा है एक बार चेक करते हैं।
निम्न आंकड़ों चौदह पच्चीस चौदह अट्ठाईस अट्ठारह सत्रह अट्ठारह चौदह तेईस बाईस चौदह अट्ठारह का बहुलक क्या है? बहुलक मतलब होता है मोड। मोड मतलब होता है कि कोई नंबर जो सबसे ज़्यादा बार रिपीट होता है वही उसका मोड हो जाता है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो चौदह मुझे सबसे ज़्यादा बार दिख रहा है, चौदह यहाँ पे है, यहाँ पे है, यहाँ पे भी चौदह है, यहाँ पे भी चौदह है। चौदह सबसे बार ज़्यादा आया है, चार बार आया है, बाकी ऐसी कोई संख्या नहीं दिख रही है। अट्ठारह दिख रही है तो दो बार है, बाकी पच्चीस भी एक ही बार है, अठारह तीन बार है बस, तो चौदह सबसे ज़्यादा बार है, चार बार है, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका उत्तर ए हो जाएगा, चौदह आपका बहुलक हो जाएगा, मोड हो जाएगा। मीन होता है माध्य, जिसका एवरेज भी आप बोलते हैं, एवरेज और मीन दोनों चीज़ सेम होती है। मीडियन होता है उसका फॉर्मूला अलग होता है, सम और विषम अलग अलग के लिए नंबर ऑफ टर्म्स अभी मैं बता दूंगा, आगे क्वेश्चन में आएगा तो ठीक है। और मोड होता है कि जो नंबर सबसे ज़्यादा बार रिपीट होता है वही आपका मोड हो जाता है, वही आपका बहुलक हो जाता है। चलिए, तो यहाँ पे उत्तर आपका ए आ जाएगा, ऑप्शन ए आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 113 क्या कह रहा है एक बार देख लेते हैं, इसे इरेज कर लेते हैं उससे पहले। इसे इरेज कर लेते हैं ताकि आपको पढ़ाने में आसानी रहे। चलिए, क्या कह रहा है कि एक परीक्षा में छह विद्यार्थी छह विद्यार्थियों के प्राप्तांकों इकसठ, इक्यावन, तिरपन, तैंतीस, सैंतालीस, इकतालीस की माध्यिका है। माध्यिका मतलब वो क्या पूछ लिया, मीडियन आपसे पूछ लिया भाई साहब। और अगर मीडियन पूछ लिया है तो मीडियन का फॉर्मूला होता है, अगर n इवन है तो क्या होगा, n upon two plus one term, ठीक, plus n upon twoth term upon two, ये आपका होता है माध्यिका, ठीक है। N अगर इवन है तो यह n मतलब क्या है, टोटल कितने पद हैं, तो यहाँ पे छः विद्यार्थी हैं तो n इवन है तो हम सीधा ये फॉर्मूला लगा देंगे। तो छः बटे दो यानी कि तीन, अगर हम फॉर्मूला रखें तीन प्लस एक यानी फोर्थ टर्म प्लस तीन थर्ड टर्म, इसकी यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, यहाँ पे जो वैल्यू आएगी, इसको जोड़ के बटे दो कर लेंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा, माध्यिका हो जाएगा। लेकिन एक बात ध्यान और रखना, कभी भी माध्यिका अगर निकालनी होगी तो जो भी आपकी फ्रीक्वेंसीज दी होंगी उसे हम इंक्रीजिंग ऑर्डर में लिख लेते हैं, बढ़ते हुए क्रम में। तो सबसे पहले सबसे छोटा लिखेंगे तो क्या आएगा, थर्टी थ्री आएगा, यहीं पे लिख लेते हैं थर्टी थ्री आएगा। उसके बाद अगर हम लिखते हैं तो क्या आएगा भाई, 33 के बाद कौन सा बड़ा दिख रहा है, 41 दिख रहा है, उसके बाद क्या आएगा, 47 आएगा, उसके बाद कौन सा आएगा, 51 आएगा, फिर 53 आएगा और फिर क्या आएगा, 61 आएगा। तो ये आपके तीन तीन छः पद हो गए। अभी देखिए फोर्थ टर्म कौन सा है आपका, इक्यावन, थर्ड टर्म कौन सा है, सैंतालीस। तो और कुछ नहीं, आप सैंतालीस प्लस इक्यावन को जोड़ लो बटे दो कर दो, आपका उत्तर आ जाएगा सात एक आठ पाँच चार नौ अट्ठानवे बटे दो, यानी कि उनचास आपका क्या हो जाएगा, सही जवाब हो जाएगा, जो कि आपका सी ऑप्शन सी है। तो ध्यान रहे कभी भी, मैं एक बार यहाँ पे आपको रिवाइज करा दे रहा हूँ मीन मोड मीडियन कैसे निकालते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है और आप उसे आसानी से निकाल लो। देखिए जब भी मीन की बात होती है, मतलब माध्य की बात होती है, हिंदी में इसे बोलते हैं, स्टेटिस्टिक का चैप्टर है, ये एक एवरेज होता है। जो भी आंकड़े आपके दिए हों, जो भी आप आंकड़े, जैसे मैं इसी प्रश्न को लेकर बता दे रहा हूँ, इकसठ इक्यावन तिरपन तैंतीस सैंतालीस इकतालीस का अगर माध्य पूछता तो आपको कुछ नहीं करना था, सब जोड़ लेना था, इकतालीस प्लस इक्यावन प्लस तिरपन प्लस तैंतीस प्लस सैंतालीस प्लस इकतालीस, और इसी को बटे क्या कर देते, एन कर देते। एन क्या होता है, उसमें कितने पद हैं टोटल, तो पद कितने हैं, छः, सबको जोड़ के बटे छः से डिवाइड कर देते तो आपका आ जाता मीन। मीडियन के लिए क्या होता है, मीडियन ऐसे के लिए दो होता है, एक ऑड अलग होता है, इवन अलग होता है। जब ऑड होता है तो जो एन बाई टूथ नंबर होता है वही आपका मीडियन होता है, लेकिन माध्यिका होती है। लेकिन जब इवन होता है तो इवन के लिए N upon twoth term plus one और एन अपॉन टूथ टर्म, इन दोनों के बीच की जो वैल्यू होगी वो होगा, यानी कि इन दोनों के वैल्यू के जो आएंगे उन्हें जोड़ के बटे दो कर देंगे, वो हमारा मीडियन निकल के आ जाएगा। और मोड क्या होता है, बहुलक क्या होता है, कोई भी ऐसा नंबर जो बार बार आए उसी को बहुलक कहते हैं। जैसे अभी इस प्रश्न में इकसठ इक्यावन तिरपन तैंतीस सैंतालीस इकतालीस, इसमें कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो कहीं दो बार आई हो, एक से दो बार आई हो, तो इसका मोड हम ऐसे नहीं बता पाएंगे। लेकिन जिसमें आती है तो वहाँ पे डायरेक्ट मोड निकल के आ जाता है। वो क्या हो जाएगा, डायरेक्ट जो नंबर सबसे ज़्यादा बार रिपीट करे, जैसे अभी प्रीवियस क्वेश्चन में था चौदह बार बार रिपीट हो रहा था, वो हमारा क्या हो जाएगा, मोड हो जाएगा। ठीक है, चलिए एक मिनट, हाँ तो हम आते हैं क्वेश्चन नंबर वन वन फोर पे, एक सौ चौदह, प्रश्न संख्या एक सौ चौदह पे आते हैं, देखते हैं कि ये क्या कह रहा है। इसे इरेज कर लेते हैं। हाँ, कह रहे हैं कि यदि x तथा वन अपॉन एक्स का माध्य m है तो x square plus one upon x square का माध्य क्या होगा। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, ऑप्शन देख के लग रहा है कि क्वेश्चन में कुछ तो दम है।
देखते हैं, बोला कि x plus one upon x का माध्य m है, मतलब x माध्य मतलब एवरेज, तो x plus one upon x का माध्य m है मतलब कि x plus one upon x upon two की वैल्यू बोल रहा है m है, तो आप यहाँ से बोल सकते हो x plus one upon x की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू एम हो जाएगी। बोले x square plus one upon x square का माध्य क्या है, वो आपसे जानना चाह रहा है x square plus one upon x square बटे दो की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, अभी देखते हैं इस क्वेश्चन को लगाने के लिए, क्वेश्चन में कुछ नहीं है, बहुत आसान है, इसे मैं पहले इरेज कर दूं। हाँ, अभी जब भी आपके पास x plus one upon x की वैल्यू पता हो, मान लेते हैं a है, तो हमेशा x square plus one upon x square की वैल्यू क्या हो जाएगा, x स्क्वायर माइनस टू। क्योंकि अभी देखिए x यहाँ पे प्लस नहीं होगा, माइनस होगा, है ना, x square minus two a square. अभी देखते कैसे, अभी मान लीजिए कि इसी एक्सप्रेशन को स्क्वायर करें तो इधर भी हमें स्क्वायर करना पड़ेगा, करना पड़ेगा, तो उसे एक्सपेंड करेंगे, तो एक्सपेंड करेंगे, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ एक्सपेंड करके, तो ये हो जाएगा x square plus one upon x square plus two into x into one upon x, ये बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर के। तो अभी ये एक्स एक्स कट जाएगा, यहाँ पे बचेगा दो और ये दो उठ के चला जाएगा पीछे, यानी ए स्क्वायर माइनस टू हो जाएगा, तो यहाँ पे x square plus one upon x square बचेगा। इसीलिए मैंने बोला कि कोई भी अगर ऐसा होता है तो अगर x plus one upon x बराबर a दिया हुआ है तो x square plus one upon x square बराबर होता है ए स्क्वायर माइनस टू। अभी देखते हैं, हमारे पास x plus one upon x की वैल्यू दिया हुआ था, क्या दिया हुआ था, x plus one upon x की वैल्यू दिया हुआ था टू एम दिया हुआ था, और हमसे पूछा है x square plus one upon x square की वैल्यू क्या होगी, तो क्या हो जाएगा, इसी का स्क्वायर करेंगे तो हो जाएगा फोर एम स्क्वायर और माइनस टू करेंगे तो four m square minus two, लेकिन वो इसका माध्य पूछ रहा है तो इसे हम बटे दो करेंगे तो यहाँ भी बटे दो करना पड़ेगा, तो हो जाएगा two m square minus one, यही आपका उत्तर हो जाएगा two m square minus one, मतलब आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर वन वन फाइव पे, एक सौ पंद्रह पे आते हैं। क्या कह रहा है कि यदि छह वस्तुओं का क्रय मूल्य चार वस्तुओं के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत क्या होगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, प्रॉफिट लॉस का क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन कई बार पूछते भी हैं। हम यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट देख लेते हैं। सबसे बड़ी बात देखिए कि बोला छह वस्तुओं की विक्रय मूल्य, मतलब वो जो एसपी कर रहा है वो छह वस्तुओं की कर रहा है, है ना, और बोल रहा है कि छः सॉरी जो क्रय मूल्य है एसपी कर रहा है चार वस्तुओं की और क्रय कर रहा है छह वस्तुओं की। वो कहना चाह रहा है कि भाई साहब मैं जितने रुपए में, ऐसा मान के चलो यहाँ पे मान लो एक हज़ार रुपए में छः आर्टिकल लेके आया, छः वस्तु लेके आया, लेकिन उसने जैसे ही चार वस्तुएं बेच दी उसे एक हज़ार रुपये मिल गए। बात समझ में आई?
जितनी लागत उसे छः आर्टिकल में हुआ था, छः वस्तुओं में जितनी उसकी लागत लगी थी, वो अपनी लागत चार आर्टिकल यानी चार वस्तुएं ही बेच के निकाल लिया। तो जाहिर सी बात है कि उसका लाभ होगा, लाभ तो कंफर्म हो गया। अब वो यही पूछा है कि लाभ प्रतिशत कितना होगा। तो यहाँ पे लाभ प्रतिशत निकालने के लिए अभी देखिए उसने अभी चार वस्तुएं केवल बेची हैं और उसका लागत निकल आया, इसका मतलब कि उसके पास दो वस्तुएं अभी भी बची हैं कि नहीं बची हैं, और ये दो वस्तुएं वो जब भी बेचेगा तभी उसका कुछ रुपया मिलेगा, और जो रुपया उसे मिलेगा इस दो वस्तुओं का वही तो उसका लाभ होगा। यानी जो लाभ है वो ये क्या है, दो वस्तु है, यानी जो बचता है है ना, वो आपका लाभ है। और कितना, कितने पे है, अभी बेचा कितना है, चार ही वस्तुएं तो बेचा है, तो लागत तो उसकी चार वस्तुओं की ही लगी होगी। तो दो का लाभ चार पे गुणे सौ कर लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, लाभ प्रतिशत आ जाएगा, यानी कि आ जाएगा पचास प्रतिशत। आपका ऑप्शन डी सही हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर सोलह कह रहा है आपका ए और बी दोनों वास्तविक संख्याएं हैं, रियल नंबर्स हैं, और इनका संबंध under root A B is equal to under root A into B. हाँ, ये हम क्या पूछ रहे हैं, कभी सत्य नहीं है, सदैव सत्य है। सत्य है जब दोनों ए और बी ऋणात्मक हैं, सत्य है जब दोनों कम से कम एक धनात्मक है। ऐसा नहीं है, ये हमेशा और हमेशा सत्य होगा। आप ले लो रूट दो ले लो और रूट तीन ले लो, अगर इसे करेंगे अलग अलग और यहीं पे अंडर रूट में दो और तीन कर लो, यहाँ पे भी जब करोगे तो अंडर रूट छः आएगा, यहाँ पे भी करोगे तो अंडर रूट छः आएगा, हमेशा आएगा। ऐसा नहीं, अगर आप यहाँ पे माइनस भी ले लो, इसे ले लो और माइनस रूट टू, रूट के अंदर कभी माइनस होता ही नहीं है, तो ये तो कंडीशन वैसे ही बेकार हो जाएगी, है ना। लेकिन मान लो हम माइनस रूट टू ले लेते हैं, इंटू रूट थ्री ले ले रहे हैं, अब यहाँ पे करेंगे तो टू इंटू थ्री ऐसे कर लेते हैं, है ना। ये ए है, ये बी है, तो जाहिर सी बात है अगर हम माइनस अंदर ले जाएंगे तो, तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, उसे बाहर ही रहना पड़ेगा। तो ये हमेशा और हमेशा कंडीशन सेटिस्फाई करने वाली है, इसलिए ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, नेगेटिव से कंफ्यूज नहीं होना है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 117 क्या कह रहा है, कह रहा है कि किसी सममित बंटन के लिए सत्य कथन है, है ना। किसी सममित बंटन के लिए मतलब डिस्ट्रीब्यूशन, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात कर रहा है, स्टैटिस्टिक का क्वेश्चन है। माध्य बराबर माध्यिका बराबर बहुलक, है ना। फिर क्या कह रहा है, माध्य बराबर माध्यिका, ये बराबर ही होना चाहिए, माध्य बराबर माध्य माध्यिका से बड़ा है और बहुलक से बड़ा माध्यिका है। यहाँ पे क्या कह रहा है, माध्य इज ग्रेटर देन बहुलक, और बहुलक किससे बड़ा है, माध्यिका से बड़ा है। चौथा में कह रहे हैं माध्यिका बहुलक से बड़ा होता है और बहुलक माध्य से बड़ा होता है। तो आप एकदम इसे दिमाग में रख लीजिए कि किसी भी सममित बंटन में माध्य मध्यिका से बड़ा होता है, तो माध्य हमेशा मध्यिका से क्या होगा, बड़ा होगा। कहाँ पे दिख रहा है आपका, ऑप्शन बी में दिख रहा है। और ये भी याद रखिएगा कि मध्यिका हमेशा बहुलक से बड़ा होता है, तो ऐसा में आपका ऑप्शन केवल और केवल बी दिखता है। इसलिए हमेशा किसी भी सम, किसी भी सममित बंटन में, इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन में कभी भी हमेशा माध्य मध्यिका से बड़ा होगा और मध्यिका मोड से बड़ा होगा, बहुलक से बड़ा होगा।
क्वेश्चन नंबर 118 पे आते हैं, क्या कह रहा है, कह रहा है सत्य कथन है, सत्य कथन छांटना है। कह रहा है दो अपरिमेय संख्याओं का योग एक अपरिमेय संख्या है। अभी इस पे ही मैंने तुरंत ऊपर कॉन्सेप्ट बताया, देखिए वहीं से क्वेश्चन भी आ गया। दो अपरिमेय संख्याओं का योग एक अपरिमेय संख्या है, सही बात है। आप अगर root two plus root three करोगे तो वो हमेशा इरेशनल नंबर ही मिलेगा, तो ये तो कथन एकदम सत्य है। दो अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल एक अपरिमेय संख्या है, ऐसा नहीं है, मैंने आपको बताया था root two into root two करेंगे तो रूट फोर हो जाएगा और ये टू आएगा तो ये क्या हो जाएगा रेशनल, ये कंडीशन गलत हो जाएगी। हालांकि ऑप्शन वाला है तो पहला ही सही मिल गया है, अब सारे कथन गलत ही होंगे तो आप टिक मार के आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन हम एक बार देख तो लें ताकि हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। फिर बोल रहा है दो अपरिमेय संख्याओं का अंतर एक अपरिमेय संख्या है, ये बात भी सही है। दो अपरिमेय संख्याओं का अंतर हमेशा एक अपरिमेय संख्या ही होती है। एक बार चौथा देख लेते हैं, एक परिमेय तथा एक अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल अपरिमेय संख्या है, ये बात भी एकदम सही है, है ना। एक परिमेय तथा एक अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल अपरिमेय संख्या ही होगी, क्योंकि रूट टू इंटू सेवन करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, सेवन रूट टू आएगा, ये अपरिमेय संख्या हो जाएगा। अच्छा, इसने सत्य कथन बोला था तो इसमें पहला भी सही हो रहा है, सी भी सही हो रहा है, डी भी सही हो रहा है। तो यहाँ पे एक बार देख लेते हैं क्या किसी कंडीशन पे ये दोनों गलत तो नहीं हो रहे, क्योंकि फिर क्वेश्चन गलत हो जाएगा, या फिर असत्य कथन इसे पूछना चाहिए था, सत्य कथन नहीं असत्य कथन पूछना चाहिए था। एक बार देखना, दो अपरिमेय संख्याओं का योग एक अपरिमेय संख्या है, ये बात हमेशा सही होगी। दो रेशनल नंबर का योग हमेशा और हमेशा अपरिमेय संख्या ही होगी, तो ये सही है। ये आपका क्वेश्चन यहाँ पे गलत दे दिया था, यहाँ पे होना चाहिए असत्य है, ठीक। और इसमें ये भी सत्य है, ये भी सत्य है, ये भी सत्य है, केवल बी असत्य है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे होना चाहिए बी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 119 क्या कह रहा है देख लेते हैं। किसी वस्तु का अंकित मूल्य 450 रुपये तथा विक्रय मूल्य 414 रुपये है, तब बट्टे का दर क्या है। डिस्काउंट पूछ रहा है, अंकित मूल्य मतलब कि मार्क्ड प्राइस होता है, बोल रहा है मार्क्ड प्राइस जो है वो कितना है, 450 रुपये है। एसपी जो है विक्रय मूल्य है वो 414 रुपये है। हमेशा डिस्काउंट किस पे दिया जाता है भाई, मार्क्ड प्राइस पे दिया जाता है। तो 450 की वस्तु थी, 414 में बेचा गया, कितने रुपए की छूट हुई, छः इधर यानी कि छत्तीस रुपए की, इस माइनस करेंगे, छत्तीस रुपए की छूट दी गई, कितने पे दी गई, 450 पे, तो छत्तीस बटे चार सौ पचास गुणे सौ, यही आपका डिस्काउंट परसेंट होगा। जीरो जीरो यहाँ से कट कर दीजिए, नाइन फाइव चौ forty five, nine four are thirty six, यानी कि चार बटे पाँच, ये बीस से कटेगा तो कितना हो जाएगा, अच्छा जीरो जीरो कट गया था तो यहाँ पे कितना जाएगा, हम्म पाँच दूनी दस जाएगा, ये जीरो तो कट गया है, तो कितना आ जाएगा, आठ परसेंट आपका उत्तर आ जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 120 पे आते हैं जल्दी से बिना देर के हुए।
यदि हाँ कह रहा है एक्सप्रेशन एक दिया हुआ है आपका, एक्सप्रेशन बोल रहा है कि रूट सात माइनस एक अपॉन रूट सात प्लस एक माइनस रूट सात प्लस एक अपॉन रूट सात माइनस एक प्लस ए प्लस बी, इसे मैं इरेज कर दूँ, ए प्लस बी रूट सेवन, जहाँ ए बी परिमेय संख्याएं हैं, रेशनल नंबर है, ए बी बराबर है। देखिए यहाँ पे क्यों परिमेय बोला, क्योंकि अगर ये भी परिमेय है, इसे परिमेय ही बोल रहा है, हो सकता अगर ये अपरिमेय होता और मान के चलिए रूट सात ही आ जाता तो मिलके परिमेय ना बन जाता, यही कारण है कि ये इसे क्या बोला, परिमेय है। चलिए तो क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ए और बी का मान क्या है, तो ऐसे क्वेश्चन में इसे हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इससे नीचे वाले रैशनलाइज कर लेंगे। जब भी ऐसे फॉर्म में होता है चीज़ें रैशनलाइज हो जाती हैं। रैशनलाइज कैसे हो जाएंगी अभी हम देख लेते हैं, इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ऐसे एक्सप्रेशन से घबराइए मत, थोड़ा करेंगे पेन उठाएंगे तो हो जाएगा। ये लिखा हुआ है root seven minus one upon root seven plus one, फिर लिखा हुआ है यहाँ पे minus root seven plus one upon root seven minus one is equal to A plus B root seven. अभी इसे सिंप्लीफाई करें तो जो नीचे है डिनोमिनेटर है इसे रैशनलाइज करेंगे, इसका इसका गुणा करेंगे तो ये अंडर रूट ए, ये ए प्लस बी लिखा है, ए माइनस बी लिखा है, तो क्या हो जाएगा A square minus B square, A plus B into A minus B क्या होता है A square minus B square. तो अंडर रूट सात का स्क्वायर करेंगे तो सात, एक का स्क्वायर करेंगे तो माइनस एक, ये ए माइनस बी, ये भी ए माइनस बी आपस में इधर गुणा होके आएगा तो कितना हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी A square plus B square minus two A B. ऐसे ही यहाँ पे माइनस रोक के ए प्लस बी का करेंगे तो सात प्लस एक प्लस टू रूट सेवन। इसे सिंप्लीफाई कर लेते हैं, इसे जब माइनस अंदर जाएगा तो इसे माइनस करेगा, इसे माइनस करेगा तो ये दोनों कट जाएंगे, और ये भी माइनस है, ये भी माइनस है, तो हो जाएगा minus two two four root seven और नीचे आएगा आठ। आगे बात समझ में, इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा minus root seven by two. तो इससे और इसे कंपेयर करें तो ये लिखा है zero minus seven root two, ये लिखा है ए प्लस बी, तो ए की वैल्यू आ जाएगी जीरो और बी की वैल्यू क्या हो जाएगी वन अपॉन टू, यानी जीरो और माइनस वन अपॉन टू कहाँ पे है एक बार देख लेते हैं, कुछ गलती तो नहीं है, टू अपॉन थ्री में आना चाहिए, सात माइनस एक छः, अच्छा यहाँ पे छः होना चाहिए, छः होना चाहिए, तो यहाँ पे टू अपॉन थ्री आएगा, है ना। तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी एक बार इरेज करके मैं बता दे रहा हूँ फिर से, इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे तो यहाँ पे कितना था, यहाँ पे सात माइनस एक था, पेन दूसरी ले लेते हैं ताकि आपको सही से समझ में आए। तो यहाँ पे आ गया माइनस फोर रूट सेवन, नीचे आएगा छः, इसे सिंप्लीफाई करेंगे तो दो दूनी चार, दो तिहाई छः, यानी कि minus two upon root three under root seven, ये जीरो माइनस लिखा हुआ है, कंपेयर करेंगे इसको और इसको तो ए की वैल्यू ए बराबर आ जाएगा जीरो और बी बराबर आ जाएगा माइनस का दो बटे तीन, तो जीरो और माइनस दो बटे तीन आपका ऑप्शन ए में है, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न पे आते हैं, 121 पे आते हैं। कह रहा है कि एक नगर की जनसंख्या 10,000 है, पहले वर्ष या 10% की दर से बढ़ती है और दूसरे वर्ष या 10% की दर से कम हो जाती है, दूसरे वर्ष के अंत में जनसंख्या किसके बराबर है? तो यहाँ पे मैं एक आपको बहुत अच्छा सा फॉर्मूला बताता हूँ कि कोई भी चीज़ अपने अगर ओरिजिनल स्थिति से पहले उतने ही परसेंट बढ़ती है और फिर उतने ही परसेंट घटती है, या दूसरे शब्दों में पहले बोलें कि एक्स परसेंट बढ़ती है और दोबारा एक्स परसेंट घटती है, तो जो नेट रिजल्ट होता है, नेट रिजल्ट जो होता है वो हमेशा एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड का लॉस होता है, माइनस होता है। इस पे बहुत सारे प्रश्न पूछते बनते हैं। कई बार बोल देता है कि कोई विक्रेता उसी सामान को पहले दस परसेंट लाभ में बेचता है, फिर दस परसेंट हानि में बेचता है, तो कुल कितना लाभ या हानि हुआ। ऐसे में भी हमेशा एक्स स्क्वायर बाई हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पे है दस, तो दस गुणे दस करेंगे सौ, सौ बटे सौ करेंगे क्या हो जाएगा, एक आगे लगा है माइनस, यानी कि माइनस एक परसेंट। कहने का मतलब एक परसेंट का हमेशा लॉस होगा, हानि होगा। यहाँ पे जनसंख्या की बात कर रहा है तो पहले दस परसेंट बढ़ी फिर दस परसेंट घटी, तो अंतिम में दस परसेंट दस परसेंट का रिजल्ट क्या आएगा, जनसंख्या एक परसेंट से डिक्रीज हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो दस हज़ार का एक परसेंट कितना हो जाएगा, सौ, तो दस हज़ार में से सौ चला जाएगा, कितना बचेगा, निन्यानवे सौ। ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, यहीं पे मैं एक फॉर्मूला आपको और बता देता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा पूछता है, ज्योमेट्री में पूछ लेता है या कहीं भी पूछ लेता है, कैसे भी। ज्योमेट्री में ही करा देता हूँ। एक क्वेश्चन बोलता है कि मान के चलिए कि कोई आयत है, आयत का अगर लंबाई और चौड़ाई, ये चौड़ाई है, अगर इसमें दस परसेंट की वृद्धि की जाए, चौड़ाई में पाँच परसेंट, लंबाई में पाँच परसेंट की वृद्धि की जाए, तो कित टोटल इफेक्ट क्या होगा, कुल क्षेत्रफल में क्या फ़र्क पड़ेगा। ऐसे जब भी आए कि किसी में x परसेंट बढ़ रहा है और इसमें y परसेंट बढ़ रहा है, तो जो टोटल इफेक्ट आएगा x plus y plus x y upon hundred होता है। ये फॉर्मूला याद रख लीजिएगा। जैसे यहाँ पे 10 प्लस पाँच प्लस दस गुणे पाँच बटे दो यानी कि पंद्रह प्लस यहाँ पे बटे सौ, एक बटे दो यानी कि पंद्रह सही एक बटे दो परसेंट में टोटल उसका क्षेत्रफल बढ़ जाएगा। तो ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन पूछ लेता है, मैंने आपके जल्दी में यहाँ पे बता दिया। चलिए देर न करते हुए क्वेश्चन नंबर 122 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 122 कह रहा है कि यदि x1, x2, x3, xn का मान x बार है तो m x1, m x2, m x3, m x1 का माध्य क्या होगा। माध्य पूछ रहा है। मैंने पहले भी बोला कि मीन यानी कि माध्य के मतलब होता है एवरेज, और जब भी एवरेज की बात करें या मीन की बात करें तो अगर किसी भी चीज़ का एवरेज, मैं मान लेता हूँ मीन या एवरेज दोनों सेम चीज़ होती है, मीन या एवरेज किसी का अगर एक्स है तो अगर उसके सारे सारे नंबर में किसी एक नंबर से गुणा कर दिया जाए, इसमें ए से गुणा कर दिया जाए, इसमें ए से गुणा कर दिया जाए, इसमें ए से गुणा कर दिया जाए, तो कुल एवरेज में भी ए से गुणा हो जाता है। इसमें अगर ए से भाग दे दिया जाए, इसमें भी ए से भाग दे दिया जाए, तो ए में भी ए से भाग हो जाएगा, टोटल एवरेज में भी ए से भाग हो जाएगा। अगर हम सभी में ए बढ़ा दें, प्लस ए कर दें सभी टर्म में, तो नए एवरेज में भी ए प्लस X प्लस ए हो जाएगा और ठीक ऐसे सभी में अगर a माइनस कर दें तो सभी में क्या हो जाएगा, x माइनस ए हो जाएगा। मतलब अगर हम जो भी चेंज उसके सारे टर्म में करते हैं टोटल जो इफेक्ट आता है उसमें भी वही इफेक्ट आएगा। तो यहाँ पे बोला अगर सब में m से गुणा कर दिया जाए तो x बार पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो x बार में भी m से गुणा हो जाएगा। तो कहाँ पे दिख रहा है वो आपको ऑप्शन सी में दिख रहा है, ठीक है, ये आपका उत्तर हो जाएगा। फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 123। क्वेश्चन नंबर 123 कह रहा है कि निम्न संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या क्या है। निम्न संख्याओं में सबसे बड़ी संख्या है दो प्लस दो प्लस दो का होल स्क्वायर। देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन है, इसे आप गो थ्रू ऑप्शन ही करिए और कोई तरीका नहीं है। ये तो सब जोड़ हैं, दो दो चार दो छः, छः का स्क्वायर बराबर हो जाएगा छत्तीस, ये दो प्लस दो चार स्क्वायर, चार का स्क्वायर करेंगे तो सोलह, सोलह का स्क्वायर करेंगे तो दो सौ छप्पन। यहाँ पे दो प्लस दो, दो गुणे दो गुणे दो यानी दो चार दूनी आठ का स्क्वायर करेंगे तो चौंसठ, यहाँ पे दो प्लस दो चार और चार गुणे दो आठ, यहाँ पे भी आ जाएगा चौंसठ। तो सबसे बड़ा आपका ये दिख रहा है, यही आपका उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 124 क्या कह रहा है कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या है। देखिए जब अभाज्य संख्या की बात यहाँ पे आ गई है तो मैं कुछ टर्म आपको बता दे रहा हूँ। कोई भी नेचुरल नंबर, कोई भी प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक या उसे आप काउंटिंग नंबर भी बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या जो होती है, हमेशा वो एक या प्राइम नंबर या कॉम्पोजिट नंबर के फॉर्म में लिखी जा सकती है। या तो एक, या तो अभाज्य संख्या, या तो भाज्य संख्या। जैसे नेचुरल नंबर प्राकृतिक संख्या होते क्या है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ऐसे ऐसे बढ़ते चले जाएंगे। तो मैंने एक को तो पहले अलग कर दिया, अब दो क्या है, ये प्राइम है, दूसरा पेन यूज कर लेता हूँ समझाने के लिए आपको। ये प्राइम है, तीन भी प्राइम है, पाँच भी प्राइम है, सात भी प्राइम है, आठ नौ दस ये सब प्राइम नहीं है। चार कॉम्पोजिट है, ये भी कॉम्पोजिट है, ये भी कॉम्पोजिट है, ये भी कॉम्पोजिट है, ये भी कॉम्पोजिट है, आगे ग्यारह लिखते तो ये भी प्राइम होता। तो देखिए कोई भी नेचुरल नंबर या तो एक है, या तो प्राइम नंबर है और या तो कंपोजिट नंबर है, इन्हीं तीन फॉर्म में टूटता है। तो मैंने एक को अलग इसीलिए किया क्योंकि एक ना तो प्राइम है ना कॉम्पोजिट है। यहाँ पे बच्चे क्या होते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं, जब भी पूछता है सबसे छोटी अभाज्य संख्या तो वो एक पे टिक मार देते हैं, पता नहीं क्यों टिक मार देते हैं, उनके दिमाग में शायद अभाज्य संख्या से ऑड नंबर की इमेज बनी होती है। ये गलती मत करना। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, दो होती है। देखिए मैंने यहाँ पे बनाया है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, दिमाग में बिठा सकते हैं, नोट कर सकते हैं। सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होती है। अभाज्य संख्या होती क्या है, वह सारी संख्याएं जो केवल और केवल एक से विभाजित हों या खुद से, ओन से, खुद से विभाजित हों, वो सारी संख्याएं क्या होती हैं, अभाज्य संख्या होती है। जैसे दो या तो एक से विभाजित होगी या तो दो से होगी, तीन या तो एक से विभाजित होगी या तो तीन से, पाँच या तो एक से विभाजित होगी या तो पाँच से, छः या तो दो से विभाजित होगी, तीन से विभाजित होगी, छः से विभाजित होगी, एक से विभाजित होगी। तो ये इसके और इसके अलावा भी दो अलग संख्याओं से विभाजित हो रही हैं, तो ये क्या हो जाएगा, कॉम्पोजिट नंबर हो जाएगा। जबकि अभाज्य संख्या क्या होती है, केवल और केवल एक या खुद से विभाजित होती है। एक क्यों नहीं है देख लेते हैं। एक एक से विभाजित है और खुद से विभाजित है, लेकिन ये दोनों संख्याएं अलग नहीं है, ये भी एक है, ये भी एक है, इसलिए इसे प्राइम नंबर नहीं बोला गया। ना ही एक प्राइम नंबर है, ना ही एक कंपोजिट नंबर है, इसलिए एक को अलग रखते हैं। तो ये बात हमेशा दिमाग में रखिएगा, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या होती है, दो होती है। चलिए बिना देरी किए हुए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 आपका इंतजार कर रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि समीकरण x प्लस टू वाई बराबर थ्री का निम्न में से कौन हल नहीं है, कौन सा हल नहीं है पूछ रहा है। ऐसे क्वेश्चन जब भी आए तो आप सीधा इक्वेशन में ऑप्शन पुट कर लो। हल मतलब कि दोनों तरफ सेम वैल्यू आनी चाहिए। x की वैल्यू यहाँ पे जीरो रखें और यहाँ पे तीन रखें तो ये छः हो जाएगा, ये तो हल नहीं है, तो पहला ही ऑप्शन हल नहीं है, तो बाकी ऑप्शन चेक करने की जरूरत नहीं है, यही आपका सही उत्तर होगा। बाकी सारे चेक करेंगे तो कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। एक चेक कर करके देख लेते हैं, x बराबर तीन रख दें और y बराबर जीरो रख दें तो ये जीरो हो जाएगा, तीन बराबर जीरो कंडीशन सेटिस्फाई कर गई, मतलब ये हल है। तो बस यहाँ पे यही वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 126 पे आते हैं। बोल रहा है समीकरण, दो नीचे आपको समीकरण दिए हैं का हल है, तो ये सिंपल सी वैल्यू से तो आपको सिंप्लीफाई कर लेना है। Five x plus eight y बराबर पैंतीस दिया है, three x plus nine y बराबर बयालीस दिया हुआ है। इसे सिंप्लीफाई कर लीजिए तो यहाँ पे तीन से गुणा कर दीजिए, यहाँ पे पाँच से गुणा कर दीजिए, ये हो जाएगा पंद्रह एक्स प्लस आठ त्रिक चौबीस वाई बराबर पैंतीस दूना सत्तर एक सौ पाँच, और यहाँ पे हो जाएगा पंद्रह एक्स प्लस फोर्टी फाइव वाई और यहाँ पे बयालीस, पाँच दूनी दस, पाँच चौक बीस, एक इक्कीस, दो सौ दस। माइनस कर लीजिए तो दूसरे में से ये दूसरा इक्वेशन है, ये पहला, दूसरे में से अगर पहला माइनस कर दें तो क्या जाएगा, ये ये तो कट जाएगा, पैंतालीस में से अगर चौबीस जाएगा तो छः उधर बच रहे हैं, पंद्रह छः इक्कीस, वाई बराबर दो सौ पचास में से पाँच दूनी दस, पाँच चौक बीस, इक्कीस, ये दो सौ दस है, पचास नहीं है, ठीक है। हाँ, दो सौ दस में से अगर एक सौ पाँच जाएगा तो एक सौ पाँच ही बचेगा, तो इक्कीस वाई यानी वाई बराबर आ जाएगा पाँच, वाई बराबर पाँच आ गया तो कहाँ कहाँ यहाँ पे मिल रहा है, यहाँ पे मिल रहा है, देख लेना एक्स की वैल्यू क्या आएगी, तो किसी में पुट कर लो। अगर y बराबर पाँच को लें तो आठ पंचे चालीस, अगर चालीस उधर लेके जाएँ तो क्या हो जाएगा पैंतीस माइनस चालीस यानी कि माइनस पाँच, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी माइनस का एक, यानी कि आपका ऑप्शन भी सही हो जाएगा। चलिए बिना देरी किए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। आसान क्वेश्चन पे बहुत ज़्यादा समय नहीं देते हैं, जहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट है वहीं पे थोड़ा समय देंगे, समय का भी ध्यान रखना है, अंतिम दिन चल रहे हैं हमारे तैयारी के। क्या कह रहे हैं, के के किस मान के लिए निम्न युगपथ समीकरणों three x minus five y equal to seven, six x minus ten y is equal to three k के अनंत हल होंगे। यहाँ पे मैं आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा, अगर ये बात आ गई आप ध्यान में रखें, कई बार क्वेश्चन बन जाता है यूनिक, इनकंसिस्टेंट और डिपेंडेंट सॉल्यूशन के बारे में। मैं एक टेबल बनाता हूँ आपको, आप समझ में आएगा। यूनिक सोल्यूशन क्या होता है, यूनिक सॉल्यूशन जब भी दो लाइन होंगी, अभी मैं बता दूं, इसे लिख लूँ फिर बताता हूँ। ये होता है इनकंसिस्टेंट और एक आपका होता है डिपेंडेंट। ये तीन टाइप के सॉल्यूशन पॉसिबल होते हैं, तीन टाइप के हल पॉसिबल होते हैं किसी भी दो वेरिएबल और दो इक्वेशन में हमेशा। दो वेरिएबल दो इक्वेशन मतलब कि आपका a x plus b y बराबर c, a one x b one y b one y बराबर सी वन और a two x plus b two y बराबर सी टू। यहाँ पे देखिए दो वेरिएबल कौन कौन से हैं, एक्स और वाई दो वेरिएबल हैं और दो इक्वेशन है, इक्वेशन वन इक्वेशन टू। कभी भी linear equation in two variable जिसे बोलते हैं, है ना, युगपत समीकरणों की वही बात कर रहा है। कोई भी लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल में तीन टाइप के हल पॉसिबल होते हैं, एक होता है यूनिक सॉल्यूशन, एक होता है इनकंसिस्टेंट, एक होता है डिपेंडेंट। अगर इसका हम ग्राफ बनाएं तो समझिएगा, यूनिक सॉल्यूशन अगर हम ये ग्राफ बनाएं, ये मान लीजिए आपका वाई एक्सिस है और ये मान लीजिए आपका एक्स एक्सिस है, ठीक। ग्राफ तो आप लोग जानते होंगे बहुत आराम से। अभी यूनिक सोल्यूशन का मिलता है, ये एक लीनियर इक्वेशन की लाइन होती है, एक एक लाइन का इक्वेशन होता है, आप सभी लोग जानते हो कि किसकी लाइन, किसका इक्वेशन होता है, एक लाइन का। अगर ये दिया हुआ है तो इससे एक लाइन बन रही होगी, हम मान लेते हैं वो लाइन क्या है, ये है। तो यूनिक सोल्यूशन के लिए कोई भी दो लाइन आपस में कहीं ना कहीं जाके क्या होंगी, इंटरसेक्ट होंगी। ये थोड़ा पैराबोला टाइप में बन गया, मैं इसे स्ट्रेट लाइन बना देता हूँ। कोई भी दो लाइन आपस में क्या होंगी, इंटरसेक्ट होंगी। देखिए ये जाके आपका इंटरसेक्ट हो रहा है, ये आपका ग्राफ था, यहाँ पे जीरो की एक्सेस होती है, तो यहाँ पे आपका इंटरसेक्ट कर रहा है। और जब दो लाइनें केवल एक बार इंटरसेक्ट करती हैं तो उन्हें बोलते हैं कि यूनिक सॉल्यूशन है। और ऐसे में देखिए इसका स्लोप अलग है, इसका स्लोप अलग है, जिसे एम बोलते हैं, ढाल बोलते हैं जिसे आप। तो इस कंडीशन के लिए यूनिक सोल्यूशन के लिए हमेशा अगर ये a one x plus b one y plus sorry बराबर सी वन है, है ना, मान लीजिए ये इक्वेशन लाइन ए है और ये लाइन बी है, मैं लाइन ए की इक्वेशन ये बोल दे रहा हूँ, लाइन बी की इक्वेशन ये बोल रहा हूँ, a two x plus b two y बराबर सी टू है। तो ऐसे में यूनिक सोल्यूशन हमेशा एक सोल्यूशन तब मिलेगा जब a one upon a two not is equal to b one upon b two होगा। तो ध्यान रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ और इसमें बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है ऐसे प्रश्न पूछने का, और कोई बहुत आश्चर्य की बात नहीं होगी कि अगर आपके पेपर में सेम क्वेश्चन इस कॉन्सेप्ट पे पूछ लिया जाए, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक बार देख लेते हैं, एक बार इसे ड्रॉ कर लेते हैं सही से, ताकि हम इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिएगा, ठीक है। ये डिजिटल बोर्ड पे राइटिंग बनाते नहीं बनती है तो थोड़ा आप लोग अपने आप से देख लीजिएगा, इसे समझ लीजिएगा। चलिए हम देख लेते हैं इस पर क्या है कि इनकंस, इसका भी मैं लाइन ड्रॉ ही कर दूं ढंग से।
ठीक, ये आपका टेबल बन गया एक, है ना। इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन में क्या होता है, इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन का देख लेते हैं। इसमें अगर हम ग्राफ प्लॉट करें, छोटा सा ग्राफ प्लॉट करते हैं, ज़्यादा नहीं करेंगे, ठीक। इसमें क्या होता है कि अगर दो लाइनें आपस में पैरेलल हों, पैरेलल हों मतलब कि एक मान लीजिए रेखा आपकी ऐसे जा रही है तो दूसरी रेखा भी कैसे जाएगी, ऐसे ही जाएगी, दोनों पैरेलल हैं। और अगर ये पैरेलल हैं तो इनका स्लोप क्या होगा, हमेशा बराबर होगा, लेकिन कांस्टेंट बराबर नहीं होगा, क्योंकि अगर कांस्टेंट बराबर हो जाता, सी वन और सी टू बराबर हो जाता तो, तो ये दोनों आपस में ओवरलैप कर जाते। ऐसे कंडीशन में अगर ये लाइन ए है, ये लाइन बी है, तो क्या हो जाएगा, A one upon A two बराबर B one upon B two not is equal to C one upon C two. अगर ऐसी कंडीशन बनती है तो आपका क्या हो जाएगा, इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन हो जाएगा। और डिपेंडेंट में क्या होता है आप देख लीजिए, डिपेंडेंट में अगर हम ग्राफ प्लॉट करें, ठीक, अगर हम ग्राफ प्लॉट करें, ये मान लीजिए आपका वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, तो आपकी जो लाइन बनेगी वो ओवरलैपिंग लाइन बनेगी, जैसा कि हमने बोला। मान लो ये एक लाइन है तो दूसरी भी लाइन इसी पे जाएगी। मैं दूसरी लाइन का कलर दूसरा ले लेता हूँ ताकि आपको पता चले, है ना। दूसरी भी लाइन इसके जस्ट ऊपर ही जाएगी, दोनों ओवरलैप कर रही होंगी। यहीं पे ए है और यहीं पे बी है। ऐसे में आपका A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, और इस कंडीशन में आपके इनफाइनाइट सोल्यूशन मिलेंगे, अनंत सोल्यूशन मिलेंगे, है ना, इनफाइनाइट सोल्यूशन मिलेंगे। डिपेंडेंट होता है ये, इनफाइनाइट सोल्यूशन मिलेंगे। इसी पे प्रश्न है ये। यहाँ पे इनकंसिस्टेंट वाले में क्या मिलेगा, नो सॉल्यूशन मिलेगा, नो सॉल्यूशन, कोई भी हल आपको नहीं मिलेगा। यहाँ पे आपको केवल एक हल मिलेगा, यहाँ पे आपको कोई भी हल नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको अनंत हल मिलेगा। ये तीन कंडीशन है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, लास्ट टाइम में रिवाइज करने में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। तो हम देख लेते हैं कि ये प्रश्न किस पे था। ये प्रश्न पूछ रहा है कि अगर ऐसी दो चीज़ें हैं तो उसका अनंत हल के लिए कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। तो बस अगर अनंत हल है तो आपका ये वाला कंडीशन होना चाहिए इनफाइनाइट सॉल्यूशन के लिए। A one upon A two, ये ए वन है, ये ए टू है, ये बी वन है, ये बी टू है और ये सी वन है और ये सी टू है। तो हम कंडीशन सेटिस्फाई करते हैं, तीनों बराबर होना चाहिए। यहीं पे कर लें तो A one upon A two मतलब तीन बटे छः बराबर किसके होना चाहिए, माइनस पाँच बटे माइनस दस बराबर होना चाहिए सात बटे तीन के के। तो ये तो एक बटे दो है, ये भी एक बटे दो है, कट कर लीजिए, यानी कि सात बटे तीन के बराबर एक बटे दो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, के बराबर हो जाएगा चौदह बटे तीन, और चौदह बटे तीन आपका कहाँ है, डी पे है, यही आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो अगर ये कॉन्सेप्ट आपको मालूम होता तो अगर एग्जाम में आपकी ये प्रश्न आ जाएगा तो आप विद इन सेकेंड इसे लगा लोगे, क्वेश्चन में कोई दम नहीं है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आपका कॉन्सेप्ट यहाँ पे क्लियर है कि नहीं है। चलिए हम बिना देरी किए हुए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन कवर करने हैं, समय हमारे पास कम है।
समय को ध्यान में रखना है, 24 से 25 दिन बचे हैं, टॉप भी मारना है इसी में, 90 टारगेट बनाना है, सब कुछ यहीं पे करना है। तो एक बार देख लेते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि यदि x minus k comma two x square minus thirteen x plus fifteen और two x square minus seven x minus fifteen का मासापा हो तो k का मान है। मतलब बोल रहा है कि x माइनस के जो है ये इनका और इनका मासा है, तो k का मान क्या है। मासा मतलब HCF की बात कर रहा है ये। तो इस ऐसे टाइप के क्वेश्चन करने के लिए हमें इसे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा, फैक्टराइज करना पड़ेगा, इसका फैक्टर निकालना पड़ेगा। तो फैक्टराइज कैसे करेंगे, ये लिखा हुआ है two x square minus thirteen x plus fifteen. अगर हम इसे करें तो पंद्रह दूना तीस, इसे सिंप्लीफाई करें two x square minus ten x minus three x plus fifteen ऐसे लिख सकते हैं। तो टू एक्स को कॉमन लीजिए, x minus five minus three को कॉमन लीजिए तो एक्स माइनस फाइव, यानी टू एक्स माइनस थ्री और एक्स माइनस फाइव, इसके दो रूट मिले, दो फैक्टर मिले। ठीक है, इसे इस वाले क्वेश्चन का देख लेते हैं। Two x square minus seven x minus fifteen, इसे सिंपली पंद्रह दूना तीस, इसे लिख सकते हैं two x square minus ten x plus three x minus fifteen, ये हो जाएगा टू एक्स कॉमन लीजिए तो एक्स माइनस फाइव, यहाँ पे थ्री कॉमन लीजिए तो एक्स माइनस फाइव, यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री और ये हो जाएगा एक्स माइनस फाइव। अब आप जानते हो ये इस इक्वेशन का है, ये इस इक्वेशन का फैक्टर है और मासा मतलब कि दोनों में कॉमन होना चाहिए। तो दोनों में कॉमन क्या दिख रहा है भाई आपको, दोनों में कॉमन दिख रहा है एक्स माइनस फाइव, यानी इसका जो मासा होगा वो होगा एक्स माइनस फाइव। और ये क्या बोल रहा है एक्स माइनस के, तो दोनों को अगर कंपेयर कर लें तो k की वैल्यू क्या हो जाएगा पाँच, यानी कि ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस क्या कह रहा है, यदि समीकरण three x square plus two k plus one x minus k plus one equal to zero के मूलों का योगफल उनके गुणनफल के बराबर हो तो x का मान है। दो समीकरण दिया है, एक समीकरण दिया है, समीकरण क्या कह रहा है कि three x square plus two k plus one whole bracket x minus k plus one बराबर जीरो के मूलों का योगफल, मूलों मतलब उसके रूट की बात कर रहा है और उसके योगफल की बात कर रहा है, उनके गुणनफल के बराबर हो। आप जानते हो कि किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जो रूट होते हैं वो अल्फा और बीटा के फॉर्म में लिखा जाता है। तो अल्फा प्लस बीटा को बोल रहा है अल्फा और बीटा के गुणा के बराबर है, दोनों मूलों का योग, ये तो बोल रहा है कि मूलों का योगफल उनके गुणनफल के बराबर हो तो k का मान क्या है। अब आप जानते हो तो ठीक, नहीं जानते हो तो मैं बता दूं, अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू होता है माइनस बी बाई ए। कोई भी equation a x square plus b x plus c बराबर जीरो अगर ऐसे लिखा है तो वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन होता है, डिग्री टू होता है ना, उसका घन दो जाता है, है ना, पावर दो जाती है। तो यहाँ पे इसका क्या होगा, minus b upon a, b ये है, ए ये है। यहाँ पे अगर हम x का कोफिशिएंट b होता है, x के कोफिशिएंट को कंपेयर करें तो v की वैल्यू क्या हो जाएगी टू के प्लस वन, तो यहाँ पे हो जाएगा टू के प्लस वन अपॉन ए की वैल्यू क्या हो जाएगी थ्री, यहाँ पे लिख लेंगे थ्री और आगे लगा लेंगे माइनस, ये हो गया बी अपॉन ए के। अल्फा इंटू बीटा प्रोडक्ट ऑफ रूट्स क्या होते हैं, उनका गुणनफल होता है c अपॉन ए। सी ये है, ए ये है, यहाँ पे c आपका क्या है, ये पूरा है और ए क्या है आपका, ये है, तो हो जाएगा माइनस के प्लस फाइव, ये पूरा ब्रैकेट में ये फाइव है, के प्लस फाइव अपॉन क्या हो जाएगा थ्री। अब ये दोनों अगर बराबर हैं तो तीन तीन कट जाएगा, माइनस माइनस कट जाएगा, तो ये हो जाएगा टू के प्लस वन बराबर के प्लस फाइव। के इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, एक उधर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, के की वैल्यू आ जाएगी चार, यानी चार आपका हो जाएगा सही उत्तर। चलिए क्वेश्चन नंबर 130 पे आते हैं बिना देरी किए हुए। 50 क्वेश्चन बड़ी बात होती है एक दिन में करना, लेकिन हम करते हैं, बहुत अच्छे से करते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर होगा। बताया आपका ये 50 नहीं से 500 क्वेश्चन आप मान के चलो, सब कुछ यहीं पे कवर हो जाएगा आपका। ठीक, 130 क्वेश्चन क्या कह रहा है हम देख लेते हैं जल्दी से। क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि x square minus six x plus eight greater than zero हो तो x का मान क्या है। ऐसा क्वेश्चन करने के लिए हमें सबसे पहले फैक्टराइज करना पड़ेगा। फैक्टराइज करने के लिए देर नहीं करते हैं। X square minus six x plus eight greater than zero है, इसे अगर हम करें तो ये क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर आठ है तो माइनस चार एक्स माइनस दो एक्स प्लस आठ greater than zero, x minus चार लिख सकते हैं, x बाहर लेके यहाँ पे माइनस दो लेके x माइनस चार बाहर लिख सकते हैं, ये हो जाएगा x माइनस टू, ये हो जाएगा x माइनस चार ग्रेटर देन जीरो, यानी कि या तो x minus two greater than zero है या x माइनस चार ग्रेटर देन जीरो है। यहाँ पे मिलेगा x ग्रेटर देन टू, यहाँ पे मिलेगा x ग्रेटर देन चार, तो जब ऑलरेडी x दो से बड़ा है तो चार से तो बड़ा होगा ही होगा, है ना। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, निश्चित रूप से दो से बड़ा आपका सही उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 131 पे आते हैं कि क्या कह रहा है। कह रहा है यदि x minus two comma x cube minus two x square plus a x minus one का एक गुणनखंड है तो a का मान क्या है। ध्यान रखिए जब भी कोई चीज़ गुणनखंड होता है, फैक्टर होता है या उसका रूट होता है या उसका हल होता है, तीनों बातें क्या होती हैं, सेम होती हैं। अगर x माइनस टू उसका रूट है तो x बराबर टू रखने पे ये पूरी की पूरी इक्वेशन का मान क्या हो जाना चाहिए, जीरो हो जाना चाहिए। तो हम x बराबर टू यहाँ पे रख देते हैं तो टू का क्यूब हो जाएगा eight minus two into a into x square, यहाँ पे टू की वैल्यू रखेंगे तो दो दूनी चार और दो से गुणांगे तो आठ, यानी कि माइनस एट ए प्लस यहाँ पे दो रखेंगे तो टू इंटू ए क्या हो जाएगा, टू ए माइनस वन बराबर जीरो रख देंगे, माइनस आठ ए प्लस दो ए माइनस सिक्स ए हो जाएगा, आठ माइनस एक सात हो जाएगा बराबर जीरो, तो माइनस सिक्स ए बराबर हो जाएगा सात, ए बराबर हो जाएगा सात बटे छः, यानी आपका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 132 पे आते हैं। दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक छत्तीस है तथा महत्तम समापवर्तक छः है, यदि एक संख्या बारह है तो दूसरी संख्या क्या है। यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट आप देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में कंफर्म पूछा जा सकता है, क्योंकि जब भी L C M S C F से सिंपल सा क्वेश्चन उसे बनाना होता है तो वो कुछ नहीं करता है, सिंपल इसी कॉन्सेप्ट पे रख देता है। और कॉन्सेप्ट है किन्हीं भी दो संख्याओं, दो संख्याएं अगर n1 है और n2 है तो इनका गुणा हमेशा उनके बीच का एलसीएम गुणे उनके बीच का एचसीएफ के बराबर होता है। नोट कर लीजिए, दिमाग में इसे रख लीजिए कैसे भी करके, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। कुछ भी होगा इससे एक क्वेश्चन जरूर से जरूर बन सकता है। N one into N two बराबर L C M into H C F, ठीक। तो यहाँ पे दो संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक 36 है, एलसीएम तो 36 दे दिया है भाई, तथा महत्तम समापवर्तक क्या है, 6 है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 6 हो जाएगा। एक संख्या 12 दे रहा है एन वन की वैल्यू, दूसरे की वैल्यू पूछ रहा है, बस इसी पे निकाल लें तो क्या हो जाएगा, बारह तिहाई छत्तीस, एन टू बराबर आ जाएगा अट्ठारह। इतना आसान सा क्वेश्चन था अगर कॉन्सेप्ट आपको पता होता तो। क्वेश्चन नंबर 133 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 133 क्या कह रहा है, समीकरण टू एक्स माइनस थ्री वाई बराबर सात तथा फोर एक्स माइनस चौदह बराबर छः वाई के हल हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है। अच्छा, अनंत हल, दो हल, कोई हल नहीं, अद्वितीय हल। जो मैंने अभी आपको चार्ट बनाया ना उसी का क्वेश्चन देखिए कितना इंपॉर्टेंट है। एक ही पेपर में दो दो तीन तीन क्वेश्चन उसी पे दे रहा है। तो बस भाई हम देख लेते हैं कंडीशन क्या सेटिस्फाई कर रही है, A one upon A two और B one upon B two और C one upon C two के बीच में क्या रिलेशन बन रहा है। A one upon A two करेंगे तो दो बटे चार, बी वन ये है और बी टू क्या है, ये है, तो बी वन माइनस तीन है, अगर इसे लेके आएंगे तो माइनस छः हो जाएगा, तो माइनस तीन बटे माइनस छः, और सी वन यहाँ पे सात है, इससे उठा लेके इधर ले जाएंगे तो प्लस का चौदह हो जाएगा, यानी सात बटे चौदह। ये भी एक बटे दो है, ये भी एक बटे दो है, ये भी एक बटे दो है, और तीनों अगर एक बटे दो, एक बटे दो, एक बटे दो है, मतलब कि तीनों A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two, फिर तो ये वाली कंडीशन हो गई ना कि दोनों लाइनें क्या हो जाएंगी, सेम हो जाएंगी, एक ही पे ओवरलैप कर जाएंगी, और एक ही पे ओवरलैप कर जाएंगी तो इसके क्या हो जाएंगे, अनंत हल पॉसिबल हो जाएंगे, हर जगह तो उसे हल ही मिलता रहेगा। ठीक, चलिए क्वेश्चन नंबर 134 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 कह रहा है कि यदि दो बहु-, बहुपदों P और Q के महत्तम समापवर्तक तथा लघुत्तम समापवर्तक क्रमशः H और L से प्रदर्शित होते हैं, तो सेम क्वेश्चन आ गया। अभी आप देखिए सेम क्वेश्चन आ गया जो मैंने अभी आपको कॉन्सेप्ट बताया। कॉन्सेप्ट मैंने क्या बताया कि कोई भी दो नंबर n1 one into N two हो तो उनके एलसीएम और एचसीएफ का गुणा के बराबर होगा। यहाँ पे वो n1 n2 को क्या बोल दिया, बहुपद बोल दिया। कोई भी हो, वो नंबर हो या आपका किसी डिग्री का पॉलिनोमियल हो, कुछ भी हो, सब पे कंडीशन वही सेटिस्फाई करेगी। यहाँ पे वो बोल रहा है कि दो बहुपद हैं P और Q, तो वो भी L और H के बराबर होंगे भाई साहब। तो बस कंडीशन देख ले रहे हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पे। P by Q, P का Q से गुणा है तो ये तो नहीं हो सकता। H by P, H by P आ सकता है ना, तो अगर हम P को यहाँ लेके जाएं और L को यहाँ लेके जाएं तो H by P बराबर Q by L, बस यही कंडीशन सेटिस्फाई करेगी। प्लस माइनस मतलब वो प्लस भी हो सकता है माइनस भी हो सकता है, कोई मतलब नहीं है उसका, ठीक है। तो ये आपका कंडीशन सेटिस्फाई कर जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा।
हाँ तो क्वेश्चन नंबर हम 135 पे आते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है ये एक संख्या को उसकी व्युत्क्रम संख्या यानी रेसिप्रोकल संख्या से द्वारा वृद्धि कर देने पर सत्रह बटे चार के बराबर हो तो संख्या क्या है। देखिए ऐसे क्वेश्चन को तो तुरंत आप गो थ्रू ऑप्शन करिए, ज़्यादा दिमाग मत लगाइए। बोला एक्स में वन अपॉन एक्स जोड़ देने पे सत्रह बटे चार हो जा रहा है, तो कुछ भी ले लीजिए। संख्या अगर आठ है तो आठ में एक बटे आठ जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चौंसठ एक पैंसठ बटे आठ, ये तो नहीं होगा किसी के पे। तीन प्लस एक बटे तीन, तीन तीन करना एक दस बटे तीन, ये भी नहीं होगा। एक बटे चार प्लस चार क्या हो जाएगा, चार चौक सोलह, सत्रह बटे चार, यानी कि यही ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। तो गो थ्रू ऑप्शन से चीज़ें हमारी आसान हो जाती हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ छत्तीस क्या कह रहा है देखते हैं। निम्नलिखित व्यंजकों x cube minus one, x की power four plus x square plus one का महत्तम समापवर्तक है, एस सी एफ पूछ रहा है। तो सिंपल सी बात है, एक्स क्यूब माइनस वन को क्या लिख सकते हो, x minus one into x square plus one plus x, और x की power four plus x square plus one, यहाँ पे एक्स स्क्वायर जोड़ लो, एक्स स्क्वायर माइनस कर लो, तो आप इसे अगर सिंप्लीफाई करते हो तो यहाँ पे देखिए x की पावर फोर, यहाँ पे एक्स स्क्वायर कॉमन ले लो तो एक्स स्क्वायर प्लस वन, ठीक, अगर इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन ले लेते हो, प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square plus one minus x square, ठीक। तो x square plus one, x square plus one यहाँ पे है तो यहाँ पे ले लो तो क्या आ जाएगा, कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा x square plus one minus का एक्स स्क्वायर, ठीक है। तो अगर हम इसे अच्छे से सिंप्लीफाई करें, खोलें, तो क्या मिलेगा हमारा, x square plus one minus x, और एक हमारा बनेगा x square plus one plus x, ये बनेगा, ठीक है। तो अगर हम इसे देखें तो महत्तम समापवर्तक हमारा क्या बन जाएगा, x square plus one upon x यहाँ भी है और x square plus one plus x यहाँ पे भी हमारा है, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। इसे आप ऐसा भी कर सकते हैं, एक्स स्क्वायर ये हो गया, एक्स स्क्वायर ये हो गया, तो दोनों मिलके क्या हो जाएंगे, टू एक्स स्क्वायर हो जाएंगे। इस वाले लाइन में आप देखिए, अगर कंफ्यूज हुए हो तो देख लेते हैं फिर यहाँ से। हमने एक बार एक्स स्क्वायर जोड़ा, एक बार एक्स स्क्वायर माइनस किया, तो किया क्या हमने कि ये एक्स की पावर फोर हो गया प्लस टू एक्स स्क्वायर हो गया प्लस वन हो गया, यहाँ पे माइनस एक्स स्क्वायर कर दिए। ये a, a square plus b square plus two a b लिखा हुआ है और कुछ नहीं लिखा हुआ है, तो ये लिखा हुआ है एक्स स्क्वायर वन का whole square minus x square. अब इसे एक्सपेंड करेंगे तो a plus b plus c और a plus b minus c उस पर लेंगे तो हमारा ये और ये टर्म कॉमन हो जाएगा, इसलिए हमारा एच सी एफ क्या हो जाएगा, महत्तम समापवर्तक x square plus x plus one हो जाएगा। बिना देरी के नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
द्विघात समीकरण मतलब दो डिग्री के पॉलिनोमियल की बात कर रहा है, c dash x square plus b dash x plus a dash equal to zero के मूलों का योगफल होगा, वो अल्फा प्लस बीटा आपसे पूछना चाह रहा है। मैंने अभी बताया माइनस बी बाई ए होता है। यहाँ पे बी क्या है, बी डैश, ए क्या है, सी डैश, तो b dash upon c dash आगे माइनस लगा लीजिए, कौन सा उत्तर हो जाएगा, ए आपका उत्तर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 138 क्या कह रहा है, यदि समीकरण p x square minus q x plus r equal to zero के मूल अल्फा और बीटा हो तो one upon alpha plus one upon beta क्या होगा। फिर से same question one upon alpha plus one upon beta, इसे सिंप्लीफाई करें तो ये alpha beta alpha plus beta लिखा हुआ है। आप जानते हो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, बी बाई ए, बी है minus q, minus b by a, b है क्यू और ये है पी, तो ये हो जाएगा माइनस क्यू बाई पी और ये क्या हो जाएगा alpha beta r by minus q by p है ये, और r by p, p p cut जाएगा, यानी क्या बचेगा minus q by r, minus q by r, option A आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सबसे बड़ी संख्या जिससे 432, 534 एवं 398 को भाग देने पर शेषफल 7 रहता है वह है। देखिए नंबर सिस्टम का क्वेश्चन है, S C F L C M के टॉपिक से रिलेटेड है। बोल रहा है 432, 534 और 398 को किसी संख्या से डिवाइड किया जा रहा है, संख्या मान लेते हैं n है, तो प्रत्येक दशा में 7 क्या बचता है, शेष बचता है। तो अगर हम जब n से डिवाइड करते हैं 7 शेष बचता है, तो अगर वो 7 इसमें से माइनस कर दें तो वो पूरी की पूरी संख्या n से डिविजिबल होगी कि नहीं होगी, आराम से डिविजिबल होगी। तो 432 माइनस सात कितना हो जाएगा, 425, 534 माइनस सात कितना हो जाएगा, 527, और तीन सौ अट्ठानवे माइनस सात हो जाएगा तीन सौ इक्यानवे, यानी कि ये संख्याएं n से पूरी तरह विभाजित हो जाएंगी। तो वो यही तो पूछ रहा है कि सबसे बड़ी संख्या भाग देने पर शेषफल 7 रहता है, तो अगर ये सारी संख्याएं n से विभाजित हैं, मतलब n क्या है उसका HCF है, ठीक है, तो n ही तो हमें निकालना है, मतलब इन तीनों का हम HCF निकाल लें तो हमारा काम बन जाएगा। तो इसका अगर हम HCF निकालें तो HCF निकालने का देखिए एक तरीका बहुत ही सिंपल जो होता है वो होता है कि आप नियरेस्ट वैल्यू का क्या कर ले लें, माइनस ले लें। नियरेस्ट वैल्यू आपको कौन सा दिख रहा है, 425 और 391, इसकी इसके बीच का अंतर लें तो यहाँ पे 9 और 25 और 9 कितना हो जाएगा, 5 और 4, 34, 34 आपकी नियरेस्ट वैल्यू होगी सबसे कम अंतर वाला, ठीक है, 391 और 425 के बीच में। इसके इसके बीच का अंतर क्या है, ऐसे आप अपने भी तरीके से निकाल सकते हैं, बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं जो बता रहा हूँ एक अलग तरीका है, ठीक है ना, उससे आप निकाल सकते हैं। 527 और 425 के बीच में अगर निकालें तो 75 इधर और 25 उधर, यानी 100, 102, 102 यहाँ का डिफरेंस मिल रहा है, 34 इन दोनों इन दोनों के बीच का डिफरेंस मिल रहा है और ऐसे यहाँ पे मिल रहा है। तो इन दोनों का निकालें तो हमारा जो एच सी एफ आएगा वो क्या आएगा, 34 आएगा। ठीक, नहीं हो सकता है कि इसके बीच में हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 17 हमारा एच सी एफ आ जाएगा। अपने भी तरीके से निकाल सकते हैं, कोई इशू नहीं है। 17 हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। इन तीनों का एच सी एफ 425 और 527 और 351 का एच सी एफ जो होगा वो क्या होगा, 17 होगा। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। ऐसे जब भी क्वेश्चन आए कि आपका 432, 534, 398 में किसी संख्या से विभाजित करने पे समान शेष बचता है, मैं कोई भी नंबर ले लूँ, मान लीजिए कि नंबर एन वन है, नंबर एन टू है, नंबर एन थ्री है, इसमें किसी सेम नंबर ए से डिवाइड करते हैं तो सब में कॉमन रिमाइंडर बचता है। तो उसमें क्या करेंगे हम, सभी में N one minus R, N two minus R और एन थ्री माइनस आर और इन तीनों का क्या ले लेंगे हम, एच सी एफ ले लेंगे, वही आपका क्या हो जाता है, उत्तर हो जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर 140 का कह रहा है, 5 वर्ष पूर्व रामू की आयु वर्षों में तथा 9 वर्ष पश्चात आयु वर्षों में का गुणनफल 15 है, रामू की वर्तमान आयु क्या है। सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसे गो थ्रू ऑप्शन से भी बहुत अच्छे से लगा सकते हो, कोई इशू नहीं आना चाहिए। देख लेते हैं। हम्म, क्या कह रहा है, 5 वर्ष पूर्व, हम मान लेते हैं कि अगर प्रेजेंट एज 10 है तो 5 वर्ष पूर्व कितना रहे होगा, 5, और अब के 9 साल बाद कितना हो जाएगा, 9 10 19, तो 19 गुणे 5 कभी 15 हो सकता है, नहीं, ये ऑप्शन तो नहीं होगा। 6 ले लेते हैं तो 6 माइनस 5 वर्ष पूर्व कितना हो जाएगा, 1, और अब 9 6 कितना हो जाएगा, 15, 15 गुणे 1 यानी कि 15 हो जाएगा, तो यानी कि यही आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। ऐसे क्वेश्चन गो थ्रू ऑप्शन से आसानी से हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 141 का कह रहा है, त्रिभुज की कोई मध्यिका उसके दो ऐसे त्रिभुजों को विभक्त करती है। बोल रहा है कि कोई त्रिभुज है और उसका मीडियन जो है, उसका मीडियन जो है त्रिभुज को कैसे डिवाइड करती है, समान, सर्वांगसम, समान क्षेत्रफल के, असमान क्षेत्रफल के। तो कभी भी किसी भी ट्रायंगल का जो मीडियम होता है उसको बराबर क्षेत्रफल में डिवाइड करती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 142 पे आते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है। यदि किसी समांतर चतुर्भुज के विकर्ण बराबर हो तो वह होगा। समांतर चतुर्भुज मतलब कि कोई भी आपका पैरेललोग्राम है, ऐसे आपका समांतर चतुर्भुज बनता है। बोल रहा है इसके जो दो, दो विकर्ण हैं अगर ये आपस में बराबर हो जाते हैं, मान लीजिए डी वन है ये डी टू है, तो अगर डी वन बराबर डी टू हो जाएगा तो वो क्या बन जाएगा, रेक्टेंगल बन जाएगा। रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है, रेक्टेंगल एक ऐसा पैरेललोग्राम होता है, आयत एक ऐसा समांतर चतुर्भुज होता है जिसके दोनों विकर्ण यानी कि दोनों डायगोनल क्या होते हैं, बराबर होते हैं, तो क्या हो जाएगा, आयत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 143 देखते हैं क्या कह रहा है। एक सीढ़ी इस प्रकार रखी गई है कि इसका निचला सिरा दीवार से 5 मीटर दूर है तथा इसका ऊपरी सिरा ज़मीन से 12 मीटर दूर है। ये आपकी दीवार खड़ी है, ये दीवार खड़ी है और एक सीढ़ी रखी है। सीढ़ी रखी इस तरह रखी है कि जो उसका निचला सिरा है वो दीवार से 5 मीटर दूर है। ये ठीक, ये मान लीजिए आपकी क्या है, सीढ़ी है, ये आपकी सीढ़ी लगी हुई है और दीवार पे ये ऐसी लगी हुई है कि यहाँ से यहाँ से पाँच मीटर की दूरी है और जो इसकी ऊंचाई है वो कितनी है, बारह मीटर है। यहाँ पे हम इसे क्या कर लेते हैं, बारह कर लेते हैं। तो बोला कि सीढ़ी की लंबाई क्या है, तो भाई यहाँ पे 90 डिग्री बनाएगा, ये पाँच है, ये बारह है, आप पाइथागोरस ट्रिपलेट लगा सकते हो, पाँच बारह तेरह का बनता है तो सीधा ये क्या हो जाएगा तेरह, नहीं तो पाइथागोरस थ्योरम लगा सकते हो, पाँच स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर बराबर का तीसरी साइड का सी का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा पच्चीस, ये हो जाएगा एक सौ चौवालीस, ये हो जाएगा एक सौ उनहत्तर, यानी कि सी की वैल्यू आ जाएगी तेरह। ठीक, सिंपल सा क्वेश्चन है, तो तेरह आपका उत्तर हो जाएगा। ट्रिपलेट से आसान हो जाता है, कुछ ट्रिपलेट होते हैं, मैं आपको अलग से बता दूंगा, पाँच बारह तेरह, ऐसे बहुत सारे ट्रिपलेट होते हैं कि अगर पाँच और बारह होगा तो तीसरी संख्या तेरह ही होगी पाइथागोरस में। ठीक है, हमेशा उसमें दिमाग में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, एक सौ चौवालीस पे क्या कह रहा है, तेरह सेंटीमीटर, चौदह सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर भुजाओं वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या है। तो ये आपका तीनों अलग अलग हैं, कुछ बताया नहीं है प्रॉपर्टी कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है कि क्या है। तो आपका एक हीरोन्स फार्मूला है, S into S minus A, S minus B और एस माइनस सी। ये आपका एरिया का फॉर्मूला होता है किसी भी त्रिभुज के, ठीक है ना, जनरल फार्मूला होता है, इसे हीरोन्स फार्मूला बोलते हैं, हीरोज फार्मूला होता है। तो एस क्या होता है, एस होता है आपका सेमी पेरीमीटर, सेमी पेरीमीटर होता है। ये आप क्लास नाइन्थ में आप लोग पढ़े होंगे। क्या होता है कि अगर कोई भी त्रिभुज है उसकी भुजाएं ए बी और सी हैं तो एस की वैल्यू होता है A plus B plus C upon two. तो यहाँ पे सेमी पेरीमीटर की वैल्यू क्या हो जाएगी, तेरह प्लस चौदह प्लस पंद्रह बटे दो। तेरह और चौदह कितना हो जाएगा, तेरह दूना छब्बीस, एक सत्ताईस, सत्ताईस दो सैंतीस, सैंतीस पाँच बयालीस, बयालीस बटे दो यानी कि आ जाएगा इक्कीस। यानी एस की वैल्यू आपकी क्या आ जाएगी, इक्कीस आ जाएगी। फॉर्मूले में आप रख दो, फॉर्मूले में रख देते हैं तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट के अंदर इक्कीस गुणे इक्कीस माइनस ए, ए की वैल्यू तेरह है तो इक्कीस माइनस तेरह छः एक सात गुणे इक्कीस माइनस चौदह तो यहाँ पे क्या हो जाएगा छः, और यहाँ इक्कीस पंद्रह तो इक्कीस में से पंद्रह जाएगा, इक्कीस में से चौदह जाएगा सात, और यहाँ पे हो जाएगा छः, और यहाँ पे हो जाएगा आठ, इक्कीस में से तेरह जाएगा तो आठ हो जाएगा, आठ गुणे सात गुणे छः ये होगा। तो इक्कीस इसे आप तोड़ सकते हो, ये लिखा है सात गुणे तीन, ये लिखा है चार गुणे दो, ये लिखा है सात और ये लिखा है तीन गुणे दो। सभी का पेयर बन रहा है कि नहीं बन रहा है, सात का पेयर बन रहा है तो ये बाहर आ जाएगा, तीन का पेयर बन रहा है तो ये बाहर आ जाएगा, दो का पेयर बन रहा है तो ये बाहर आ जाएगा और चार तो अपने में है ही है, तो ये हो जाएगा सात गुणे तीन गुणे दो गुणे दो क्षेत्रफल, सात एक इक्कीस, इक्कीस गुणे चार चौरासी, चौरासी आपका सही उत्तर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, एक सौ पैंतालीस पे।
उस वृत्त का क्षेत्रफल जिसकी परिधि 11 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग की परिधि के बराबर है। बोल रहा है कि कोई वृत्त है, कोई सर्कल है, सर्कल का पेरीमीटर क्या होगा, परि-, परिधि क्या होगा, यदि उसकी जो परिधि है, सॉरी इसका क्षेत्रफल पूछ रहा है, एरिया पूछ रहा है, कंडीशन दे रहा है कि इसका जो पेरीमीटर है 11 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग के, ये भी 11 है, ये भी 11 है, ये भी 11 है, इसके पेरीमीटर के बराबर है। तो अगर ये सभी सारी भुजाएं 11 है तो पेरीमीटर फोर इंटू इलेवन हो जाएगा 44, और ये इसकी परिधि के बराबर है तो इसकी परिधि होती है two pi R, two pi R बराबर 44 है, पाई की वैल्यू आप यहाँ पे बाईस बटे सात यूज कर लो, गुणे आर बराबर 44, ठीक। तो ये हो जाएगा 22 इसे काट देगा 2, दो दो यहाँ से कट जाएगा तो आर की वैल्यू आ जाएगा 7। एरिया पूछ रहा है तो होता है पाई आर स्क्वायर, तो आप इसे बाईस बटे सात गुणे सात गुणे सात कर लो, सात सात कट जाएगा, सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह, एक सौ चौवन आपका उत्तर आ जाएगा। ऐसे क्वेश्चन में देखिए एक इसे लगाने की जरूरत ही नहीं थी, अगर आप थोड़ा सा भी स्मार्ट इस पे चलते तो मैं क्या करता, मैं सीधा क्वेश्चन का ऑप्शन उठाता और वही उत्तर सही होता जो 11 से कट रहा होता, है ना, सॉरी 7 से कट रहा होता, क्योंकि आप जान रहे हो कि पाई आर स्क्वायर में पाई आ रहा है और पाई में बाईस बटे सात यूज कर रहे हो, तो अगर नीचे 7 आ रहा है और सारे ऑप्शन आपके यहाँ इंटीग्रल वैल्यू है तो वो 7 से पूरा पूरा कट रहा होगा। मैं सारे ऑप्शन चेक कर लेता कौन से 7 से कट रहा है, केवल 154 दिख रहा है जो 7 से कट रहा है, इसलिए यही आपका अभीष्ट उत्तर हो जाता। क्वेश्चन नंबर 146 पे देख लेते हैं क्या कह रहा है। एक समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल उनचास रूट तीन वर्ग मीटर है तो त्रिभुज की भुजा है। सिंपल सा क्वेश्चन है, समबाहु त्रिभुज है, इक्विलेटरल ट्रायंगल है जिसमें तीनों साइड बराबर होती हैं और इसकी साइड भी दिया है ए बराबर उनचास रूट तीन है, तो इसकी भुजा पूछ रहा है, नहीं सॉरी एरिया दिया हुआ है, एरिया बराबर उनचास रूट तीन दिया हुआ है, भुजा पूछ रहा है तो एरिया होता है इसका root three upon four A square बराबर उनचास रूट तीन, रूट तीन रूट तीन कट जाएगा, ए स्क्वायर बराबर हो जाएगा उनचास गुणे चार, तो ए की वैल्यू हो जाएगी उनचास गुणे चार का अंडर रूट, यहाँ से आएगा सात, यहाँ से आएगा दो, तो कितना हो जाएगा सात दूनी चौदह, चौदह मीटर उसकी भुजा हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। एक सौ सैंतालीस क्वेश्चन क्या कह रहा है, 15 मीटर और 30 मीटर ऊंचाई के दो खंभे एक खेल के मैदान में सीधे खड़े हैं, उनके पादों के बीच की दूरी 36 मीटर है, उनके शीर्षों के बीच की दूरी है। बोल रहे 15 मीटर 30 मीटर ऊंचाई के दो खंभे हैं, एक ये 15 मीटर का खंभा है, ठीक, ये 15 मीटर का खंभा है, और एक बोल रहा है 30 मीटर का खंभा है। ये लीजिए मैंने 30 मीटर का खंभा बना दिया। अभी बोल रहा है कि इनके खंभे एक खेल के मैदान में सीधे गड़े हुए हैं, उनके जो बीच की दूरी है, उनके फुट के बीच की जो दूरी है, है ना, वो कितनी है, 36 मीटर है। इसकी डिस्टेंस बोल रहा है कि 36 मीटर है। बोल रहे हैं उनके शीर्षों के बीच की दूरी क्या है, वो आपसे ये डिस्टेंस जानना चाह रहा है। तो बस ठीक है, अगर वो डिस्टेंस जानना चाह रहा है तो हम इसे ऐसे ड्रॉ कर सकते हैं। नीचे 36 है तो ये भी 36 होगा, ये 15 है पूरा 30 है तो ये भी 15 होगा, ये 15 है ये 36 है तो हमें ये भुजा पता करना है। 15 को हम लिख सकते हैं पाँच गुणे तीन, छत्तीस को लिख सकते हैं बारह गुणे तीन, तो ये 5 है ये 12 है ये हो जाएगा 13 और सब में 3 से गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा तेरह तिया उनतालीस, सीधा आपका उनतालीस मीटर उनके बीच की दूरी हो जाएगी। आप पाइथागोरस भी लगा सकते थे, अंडर रूट छत्तीस स्क्वायर प्लस पंद्रह स्क्वायर सॉल्व करेंगे तो उनतालीस ही आएगा। ठीक, तो ट्रिपलेट से चीज़ें आसान बन जाती हैं, ये मैं अलग ही चैप्टर में आपको बता दूंगा अच्छे से। अभी आप केवल वो क्वेश्चन करिए जो आपके मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं, परीक्षा के लिए समय कम है उसका ध्यान रखना है। ऊपर दिए गए चित्र में ओ वृत्त का केंद्र है और O P R equal to पचास डिग्री, तब angle P Q R plus angle P R Q का मान क्या है। इसमें चित्र तो मुझे नहीं दिख रहा है, लग रहा है केवल बना दिया है और चित्र है नहीं, तो कोई बात नहीं, चित्र हम बना ले रहे हैं। बोल रहा है कि एक सर्कल है, ठीक, ओ उसका केंद्र है, ठीक है, और बोला एंगल ओ पी आर बराबर 50 डिग्री है। ये कुछ ऐसा चित्र है, यहाँ पे ये ओ है, ये पी है, ठीक है, ओ पी आर, ये पी है, ये आर है और ये क्यू है। इसे बोल रहा है 50 डिग्री है, तो वो आपसे पूछना चाह रहा है कि एंगल पी क्यू आर मतलब ये एंगल और एंगल पी आर क्यू, इन दोनों एंगल का मान क्या होगा अगर योग किया जाए। तो देखिए किसी भी व्यास पे बनी कोई त्रिभुज, डायमीटर पे बने त्रिभुज, उसकी इस पेरिफेरल पे कितना एंगल बनाता है, हमेशा 90 डिग्री बनाता है, हमेशा याद रखिए। ये 50, अगर ये पूरा 90 हो गया, इसे देने की जरूरत नहीं थी, बस उतना दिया होता। ये अगर 50 डिग्री है, ये पूरा 90 डिग्री है, तो इन दोनों का भी योग कितना होगा, 90 होगा, तो आपका ऑप्शन सी क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास देखते हैं। ऊपर दिए गए चित्र में पी क्यू एक वृत्त का व्यास और क्यू आर एस बराबर 150 डिग्री है, तो कोण एस क्यू पी क्या है। इसमें भी चित्र नहीं है, चित्र क्या था मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये आपका एक सर्कल है, ठीक, ये आपका एक सेंटर है, सेंटर से आपका एक व्यास जा रहा है, ठीक, जो वृत्त का व्यास है वो पी और क्यू है। फिर बोल रहा है ये चित्र कुछ ऐसा था, क्यू यहाँ पे आर और यहाँ पे ऐसे आके मिला हुआ है, ठीक, ये आपकी सर्कल है और ये आपका ऐसे बना हुआ है, ठीक, ये आपका सेंटर ओ है, पी क्यू ये है, एस ये है और आर ये है, ठीक है। अभी क्या कह रहा है कि अगर ये एंगल 150 डिग्री है, 150 डिग्री इसका एंगल है, तो बोल रहा है कि एस क्यू पी का मान क्या है। एस क्यू पी यहाँ पे हम एक ड्रॉ कर लेते हैं लाइन, ये एस क्यू पी का मान पूछ रहा है, इस एंगल का मान पूछ रहा है। तो सिंपल सी बात है कि भाई अगर ये साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ये 150 है, तो इसका और इसका सम 180 होगा, तो ये हो जाएगा 30। और किसी व्यास पे बने त्रिभुज का यहाँ पे कोण बनाएगा 90, तो ये हो गया 90 30 120, तो ये एंगल क्या हो जाएगा 60, आपका उत्तर हो जाएगा 60। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि किसी त्रिभुज के कोण four is to three is to two के अनुपात में है तो वह है, बस ठीक है, आसान सा क्वेश्चन है, देख लेते हैं। Four is to three is to two के अनुपात में कोण है, यानी चार x plus three x plus two x बराबर एक सौ अस्सी। किसी भी त्रिभुज के आंतरिक कोणों का योग क्या होता है, एक सौ अस्सी डिग्री होता है। तो चार तीन सात दो नौ एक्स बराबर एक सौ अस्सी, तो एक्स बराबर हो जाएगा बीस। ठीक है, एक्स बराबर अगर बीस हो जाएगा तो अधिक, ये क्या पूछ रहे हैं कि त्रिभुज क्या है, एक हो जाएगा एक सौ बीस, सॉरी एक्स बराबर बीस आ गया तो ये वाला कोण कितना हो जाएगा बीस चौक अस्सी, ये वाला कितना हो जाएगा साठ, ये वाला क्या हो जाएगा बीस दूना चालीस। देखा जाए तो सारे कोण नब्बे से कम हैं, तो जाहिर सी बात है कि अगर नब्बे से कम है तो ये क्या होगा, न्यून कोण त्रिभुज होगा, यानी कि ऑप्शन बी सही होगा। तो ये तो था आपका पचास क्वेश्चन का जो आपके पेपर में पूछा गया था 2008 वाले, ठीक है, एसडीआई का पेपर हुआ था। और जाहिर सी बात है कि इस बार भी आपके 120 प्रश्नों में मैथ और रीजनिंग पूछना है। तो पहले आपका 33% पूछता था, मतलब कि वन थर्ड मैथ और रीजनिंग होता था। अगर वन थर्ड आ गया तो इस बार आपके बनेंगे 40 क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के। हालांकि इतने बनने नहीं चाहिए, 40 क्वेश्चन बहुत ज़्यादा होता है मैथ रीजनिंग का, है ना, लेकिन इतना भी मान के चलिए कि 24 से 25 क्वेश्चन आपके इससे कम भी नहीं होंगे मैथ और रीजनिंग के। तो इम्पॉर्टेंट है ये, इसलिए ये क्लास आपकी स्टार्ट की गई है, जिसमें आपको मैथ्स की सारी क्लासें मिलेंगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के, रीजनिंग के मिलेंगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के मिलेंगे। ठीक है, मैं आपको बता दूं, एक बार ओवरव्यू दे दूं कि कैसे कैसे क्या क्या चलेगा। ठीक है, मैथ्स तो होगी होगी, रीजनिंग के सारे क्वेश्चन कराए ही कराए जाएंगे। इसके साथ ही जो आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं, जैसे पॉलिटी से सिंपल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनके सारे क्वेश्चन कराए जाएंगे, साइंस से कराए जाएंगे, करंट आपके सारे कवर कराए जाएंगे, जितना भी है बहुत अच्छे से इसे कवर कराया जाएगा। मैथ्स, रीजनिंग, पॉलिटी हो गया, साइंस हो गया, करंट हो गया, मॉडर्न इंडिया जहाँ से वेटेज बहुत ज़्यादा होता है, ये आपके टॉपिक हो गए। प्लस और भी जैसे इंडियन ज्योग्राफी हुए, इतनी टॉपिक का तो आपको बहुत अच्छे से रिवाइज करा दिया जाएगा, क्योंकि TARGET 90 है आपका और 90 प्रश्न आपको सही ही करने हैं। तो सीरीज़ से जुड़िए, जो ये वीडियो देख रहे हैं वो चैनल subscribe कर लें, बेल आइकन को पुश कर लें ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे जब भी वीडियो है। पूरा शेड्यूल हमारे telegram ग्रुप पे दे दिया जाता है। telegram ग्रुप से जो ना जुड़े हो डिस्क्रिप्शन में लिंक है T dot M E backslash Pariksha plus, या आप टेलीग्राम में जैसे ही at the rate Pariksha plus search मारेंगे तुरंत ही हमारा चैनल दिखेगा PARIKSHAPLUS.
तुरंत हमारा चैनल दिखेगा, वहाँ पे आप जुड़ जाएं ताकि आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलता रहे। गूगल प्ले पे जाके आप हमारा ऐप इंस्टॉल कर लें ताकि सारी चीज़ें वहाँ पे मिलता जाएगा। PARIKSHAPLUS के नाम से ऐप है, PARIKSHAPLUS के नाम से ऐप है, लोगो हमारा लगा हुआ है PARIKSHAPLUS का, ये वाला यहाँ पे पेन बनी है, PARIKSHAPLUS हिंदी में लिखा हुआ है, ठीक है ना। ये वाला हमारा लोगो है, वो आपको पता चल जाएगा कि PARIKSHAPLUS ऐप वहाँ से डाउनलोड कर लीजिए। यूट्यूब पे तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए। इसके अन्य अगर आप हमसे फेसबुक पे जुड़ना चाहते हैं तो फेसबुक पे हमसे जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है। आप ऐसे ही निरंतर रिवाइज करते रहिए। TARGET 90 को साकार करना है, 90 प्रश्न हमें किसी भी हालत में सही करने हैं और प्री क्वालिफाई करना है ताकि मेंस में हमारा और आपका साथ बना रहे। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।